हेलो, तो भैया Percentile Booster की क्लास को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर की तरफ, जिसका नाम है ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स। और जैसा कि Percentile Booster की इन क्लासेस में हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं पुराने पीवाईक्यूज, जितने क्वेश्चंस आए हुए हैं पिछले दो तीन सालों में, उसमें जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हम लोग एक से डेढ़ घंटे के अंदर डिस्कस कर सकते हैं एग्जामिनेशन के पैटर्न के आधार पे, वो सारे डिस्कशन हम लोग यहाँ पे कोशिश करेंगे। तो बेटा जैसे कि हमेशा हमारा जो स्ट्रेटेजी रही है वो ये रही है कि सबसे पहले चीजें स्टार्ट करने से पहले आज हम लोग अगेन हमेशा की तरह पीवाईक्यूज डिस्कस करेंगे, लेकिन वो डिस्कस करने से पहले जो काम काम के पॉइंट्स हैं पहले मैं वो आपको बता देता हूं, आप उसको किसी रफ कॉपी पे नोट कर लीजिएगा। उनसे रिलेटेड जितने भी फॉर्मूले हैं, ठीक है, वो एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि बिना उसके मजा नहीं आने वाला है। सच बात यह कि अगर आप चाहते हो कि इस सेशन का आपको फायदा मिले तो उसका तरीका बेटा यही होना चाहिए कि सबसे पहले अपने सारे हथियार तैयार रखो, क्योंकि आफ्टर पंद्रह बीस दिन के बाद आपका एग्जाम है ही, और इन that case आपके सारे फॉर्मूले टिप्स पे होने चाहिए। जो जो इंपॉर्टेंट बात मैं बोलूं वो आपको सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए। फिर जब ये क्वेश्चन आपके सामने आए, स्क्रीन को पॉज करें और विद इन दो से तीन मिनट के अंदर क्वेश्चन को करने की कोशिश करें। और अगर आप यहां से कहीं से इसकी पीडीएफ निकाल सकते हैं तो आप पीडीएफ से भी जा सकते हैं। आप पीडीएफ पे जाइए, क्वेश्चंस को ट्राई कीजिए, सॉल्यूशन बिल्कुल मत देखना। ये नहीं कि भाई साहब क्वेश्चन देगा और सॉल्यूशन अच्छा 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 हाँ मैं भी तो यही करना चाह रहा था, ऐसे ही तो होगा सवाल। इस तरीके से अपने आप को बेवकूफ बिल्कुल ना बनाएं। Till the last, till the last, चाहे कैलकुलेशन हो चाहे कुछ भी हो, लास्ट तक आपको सॉल्व करना है। और फाइनली अगर आप जो है सही आंसर पे पहुंच रहे हैं तो आप मान के चलिए कि आप JEE Mains के लिए प्रिपेयर्ड हो रहे हैं। तो बेसिकली इस चैप्टर के बारे में अगर हम बात करें, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स बिल्कुल इंडिपेंडेंट चैप्टर है। इंडिपेंडेंस का मतलब ये हो गया है कि भाई साहब बिल्कुल आजादी वाला चैप्टर है, आप इसको कहीं से भी पढ़ सकते हो, इलेवंथ क्लास का बच्चा ही पढ़ सकता है, ट्वेल्थ क्लास का बच्चा ही पढ़ सकता है। तो इसमें कुछ आपके ये बहाने नहीं चलेंगे कि भाई साहब मेरे को इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म नहीं आता था इसलिए मैंने ऑप्टिक्स छोड़ दिया है, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स के जितने सवाल आए हैं सेवेंटी टू एटी परसेंट आसान आए हैं, फॉर्मूला ओरिएंटेड आए हैं जितने भी आए हैं। तो अगर किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा है चैप्टर तो बेटा कम से कम बेसिक बेसिक बातें तो आप लोग एक बार जरूर पढ़ ही लें, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ the question जितने भी आए हैं ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स से वो डायरेक्टली फॉर्मूला ओरिएंटेड ही आए हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं भाई साहब प्लेन मिरर के बारे में। प्लेन मिरर के बारे में कि रिफ्लेक्शन हम लोग इनसे, अ, अ, स्टार्टिंग में पढ़ते थे एंगल आई बराबर एंगल are. अगर हम लोग देखते थे सिंगल रिफ्लेक्शन की वजह से जो डेविएशन आता था वो आता था वन एटी माइनस टू आई। फिर प्लेन मिरर को हम लोगों ने किसी एंगल, दो प्लेन मिरर को किसी एंगल पे रख दिया था, वो वाले केस आप देख लीजिएगा किस केस में डेविएशन कितना होता है, नंबर ऑफ, अ, जो इमेजेस बनती है वो कैसे बनती थी। हम लोगों ने फिर स्फेरिकल मिरर के बारे में बात किया था। स्फेरिकल मिरर में सबसे पहले कॉन्केव मिरर, कॉन्वेक्स मिरर, उससे रिलेटेड जो मेरा फॉर्मूला हम लोगों ने देखा था one upon B plus one upon U बराबर one upon F. Sign convention बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। एफ की वैल्यू जो होती है बेसिकली आर बाई टू होती है, आर को विद साइन रखा जाता है। इसके बाद हमें पता चला कि जो कॉन्वेक्स मिरर होता है, कॉन्वेक्स मिरर होता है, उसकी फोकल लेंथ हमेशा ही पॉजिटिव होती है, कॉन्केव मिरर होता है उसकी फोकल लेंथ हमेशा निगेटिव होती है, ठीक। इन that case फिर यू और वी के साइन में कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए, डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट ray हमेशा हम पॉजिटिव मानते हैं, सारा मेजरमेंट हम लोग पोल से करते हैं, ठीक। और पोल से ऑब्जेक्ट की तरफ पैदल पैदल चलो, अगर इंसिडेंट ray की तरफ जा रहे हो तो इसका मतलब साइन पॉजिटिव रहेगा, इंसिडेंट ray के अपोजिट जा रहे हो तो साइन निगेटिव रहेगा। मिरर के केसेस में हम लोगों ने देखा था कि अगर यू या वी दोनों में से कुछ भी निगेटिव है तो that means वो रियल है, अगर you negative है तो that means real object है, वी निगेटिव है that means real image है। और वहीं अगर यू आपका पॉजिटिव आ गया, वी आपका पॉजिटिव आ गया, तो हम बोलेंगे भाई साहब क्या है भाई साहब, वर्चुअल है, ठीक, वर्चुअल इमेज या वर्चुअल ऑब्जेक्ट। लेकिन मिरर के केस के उसके बाद हम लोग लेंस पढ़ते हैं, लेंस में सारी चीजें बदल जाती है, सारी चीजें मींस लेंस में क्या होता है कि सर अगर you negative है तो तो रियल ऑब्जेक्ट है, लेकिन अगर you positive है तो that means वो एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट है। अगर इमेज के बारे में बात करूं तो अगर we negative है तो इसका मतलब हम ये बात बोलेंगे भाई साहब वर्चुअल ऑब्जेक्ट है, और we positive है तो इसका मतलब हम बोलेंगे क्या कि वो एक रियल ऑब्जेक्ट है। I hope आप, आप समझ रहे होंगे जिन लोगों ने ये चीज पढ़ रखी होगी कि लेंस के केस में क्या होता है, जो लाइट ray आती है वो रिफ्लेक्ट होकर दूसरी साइड चली जाती है, ठीक। अगर मैं ऐसा बोलूं, यहां पर हल्का सा रिवीजन कर लेते हैं कि सपोज भाई साहब ये कोई भी एक कॉन्वेक्स लेंस है, ओहो इतना मोटा नहीं भाई, ठीक, और यहां से सपोज लाइट ray ऐसे आई है और फाइनली सच्ची मुच्ची में जाके यहां कन्वर्ज हो गई है, तो इसका मतलब मैं बोलूंगा ना यार सच में मिल रही है ना यहां पर जाके, तो इसका मतलब ये एक रियल इमेज है। तो direction of incident taken as a positive, तो इसका मतलब इसमें जो वी निकल के आने वाला है वो क्या निकल के आने वाला है भाई साहब, पॉजिटिव निकल के आने वाला है। उसी तरीके से मैग्निफिकेशन के साथ आप खेलिएगा। मैग्निफिकेशन जब आप मिरर के केस में बात करते हो तो आप मैग्निफिकेशन बोलते हो माइनस वी बाई यू, जब लेंस के केस में बात करते हो तो आप बोलते हो वी बाई यू। यहां पर माइनस हट जाता है, वी आपको पता है, यू आपको पता है, एम अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब इरेक्ट इमेज है, एम अगर नेगेटिव है तो इसका मतलब इन्वर्टेड इमेज है। सपोज मैं ऐसा बोलूंगा भाई मैग्निफिकेशन प्लस चार है, तो आप बोलोगे सर प्लस का मतलब हो गया है कि इरेक्ट है, same side of the object है, और चार का मतलब हो जाएगा कि भाई साहब चार गुना बड़ी इमेज बनेगी। बिल्कुल उसमें अगर मैं बोलूंगा भाई साहब मैग्निफिकेशन माइनस टू है, तो आप बोलोगे कि माइनस का मतलब इन्वर्टेड है, उल्टी है, मतलब ऑब्जेक्ट को अगर मैं प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रखूंगा तो जो इमेज बनेगी वो दुगनी, डबल बनेगी, उल्टी बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी। क्लियर है? तो इस टाइप के जितने फॉर्मूलेस थे एक बार उनके साथ खेल लीजिएगा बेटा। और इसके बाद फिर अपन लोग प्रिज्म पढ़ते थे। प्रिज्म में सबसे पहले स्नेल्स लॉ लगाना आना चाहिए आपको, डेविएशन का फॉर्मूला क्लियर होना चाहिए। डेविएशन होता है आई प्लस ई माइनस ए, इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। मिनिमम डेविएशन कब होता है? जब आई बराबर ई होता है तब मिनिमम डेविएशन होता था इन that case. तब उसके बाद, अ, मिनिमम डेविएशन और म्यू के बीच का जो रिलेशन होता था, किस तरह स्नेल्स लॉ लगाते हैं बेटा, वो सारी चीज आपको क्या होनी चाहिए, बिल्कुल टिप्स पे क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद फिर हम लोग जो है आखिरी में जो, अ, लेंस मेकर फॉर्मूला पढ़ते हैं, वन अपॉन एफ बराबर mu minus one, one upon R one minus one upon R two. ये होता है जब आप किसी लेंस को हवा में रखोगे। अगर सपोज आपने किसी पानी में डुबो दिया, मैं यहां पे लिख देता हूं, लेंस मेकर फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था वन अपॉन एफ बराबर mu minus one, one upon R one minus one upon R two. ये तब था जब आप किसी लेंस को पानी में, अ, हवा में रख देते हो। अब सपोज आपने उस लेंस को पानी में डुबो दिया, किसी भी मीडियम में डुबो दिया, इन that case आप बोलोगे ऐसा कुछ मत करो, ये जो म्यू है ना, म्यू को म्यू एम से डिवाइड मार दो, खत्म कहानी।
ठीक, इस पे बेस भी क्वेश्चन पूछे गए कि भाई साहब एक लेंस था, हवा में इतनी फोकल लेंथ थी, पानी में डुबो दिया, बता दो उसकी फोकल लेंथ का रेशियो अब कितना होगा पहले के मुकाबले। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी बेटा रिपीटेडली फॉर्मूला बेस पूछे गए हैं। दो तीन लेंस है, उनको आप very close to each other रख दोगे तो उनकी एफ इक्विवेलेंट क्या होगी, उस पर भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि F equivalent one upon F equivalent बराबर one upon F one plus one upon F two plus one upon F three. Basically जो फॉर्मूला है समीशन ऑफ पावर से आया है, और पावर का फॉर्मूला भी तो क्लियर होना चाहिए कि पावर अगर हम बात कर रहे हैं हम लोग मिरर के केस में तो पावर होता है, अ, मिरर के केस में माइनस वन बाई एफ, और अगर आप लेंस के केस में बात कर रहे हो तो पावर हो जाता है वन बाई एफ। क्लियर है? इसके बाद फिर हम लोग जो है थोड़ा सा simple microscope, compound microscope, telescope, इसमें क्या मैग्नीफाइंग पावर होती है, इस टाइप के जो जो, अ, बेसिक बेसिक फॉर्मूले थे बेटा, वो बेसिक बेसिक फॉर्मूला आप वहां पे रिवाइज कर लीजिएगा। मुझे लगता है इतना ही सफिशिएंट है मेजोरिटी ऑफ द ऑप्टिक जो सवाल आज तक पूछे गए हैं। तो चलो फिर इसी इंफॉर्मेशन के साथ स्टार्ट करते हैं पीवाईक्यूज। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। बहुत ही धांसू सवाल है, अच्छे बच्चे देखते ही समझ गए होंगे कि सर ये सवाल तो हमारा JEE Advanced की एक्सरसाइज में भी था, ये सवाल तो JEE Advanced में भी आया हुआ था। बिल्कुल करेक्ट बात है, ये क्वेश्चन ऐसा था JEE Advanced में भी आया था, JEE Mains में भी आ गया था। जल्दी से स्क्रीन को पॉज करें बेटा, जल्दी से क्वेश्चन को ट्राई करें फटाक से, मिनट से पहले। हो गया ट्राई? चलो, उसने बोला है कि भाई साहब एक प्रिज्म है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, बेसिकली यहाँ पे दो प्रिज्म है, एन वन एन टू, दोनों के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसने दे रखे हैं। उसने क्या बोला है कि the wavelength for which the rays incident at an angle on the interface BC passes through without being dent of the interference। मतलब वो ये कहना चाह रहा है कि भैया ये जो यहां से लाइट रे हमने भेजी है, जाहिर सी बात है यहां पे रिफ्रैक्शन होगा, बिल्कुल होगा। अब ये लाइट रे जब वापस बीसी इंटरफेस से टकराएगी तो बीसी के बाद कुछ भी इसमें डेविएशन नहीं आना चाहिए। तो मुद्दे की बात यह है भैया, डेविएशन कब नहीं आएगा? जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसको सेम मिलेगा। जाहिर सी बात है, अगर मैं ऐसा बोलूं हवा है, हवा में लाइट रे फेंक के मारेगा, और अगर मैं बोलूं कि सब जगह मीडियम सेम है, सब जगह रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है, फिर थोड़ी ना वहां पर इन दैट केस हम बोलते थे कि लाइट का रिफ्रैक्शन होगा। तो इसका मतलब मुद्दे की बात यह है कि आपको करना है एन वन बराबर एन टू। अगर मैं ऐसा बोलूं कि सर ये वाला मीडियम, ये वाला मीडियम अगर सेम रहा तो यहां से जो लाइट रे जाएगी इस इंटरफेस से जो भी क्रॉस करेगी वो अनडेविएटेड निकल जाएगी। बस इतनी सी बात थी, ठीक। क्योंकि क्वेश्चन JEE Advanced में आया हुआ सवाल था, जिन बच्चों ने क्वेश्चन ट्राई किया था बिल्कुल उन्होंने बिल्कुल भी टाइम वेस्ट किए बिना फटाक से एन वन बराबर एन टू किया और सॉल्व करके आंसर निकाल दिया। एक बार चेक कर लेते हैं, एन वन, एन वन बराबर कितना है भाई साहब, वन पॉइंट टू प्लस दस दशमलव आठ इंटू टेन टू की power minus fourteen upon lambda square, that is equal to कितना है one point four five plus one point eight, calculation भाई साहब, इंटू टेन टू की power minus fourteen upon lambda square.
क्लियर है? अब हमको ये सॉल्व करना है, आ जाओ सॉल्व कर लेते हैं भाई साहब। देखो एक काम करो, इसको इधर उसको उधर, 10.8 में से 1.8 गया, ये आएगा 9 इंटू टेन टू की पावर माइनस फोर्टीन बटे लैम्डा स्क्वायर इक्वल टू, थोड़ा सा इसको पतला कर लेते हैं, 145 में से 120 गया 25.25। क्लियर है? बस अब मेरे हिसाब से क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। ये 25 से जीरो हटाओगे, दो जीरो वहाँ सेट करके दोनों तरफ अंडर रूट ले लोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा। एक काम करो, लैम्डा स्क्वायर ही निकाल लेते हैं। Lambda square equal to nine into ten to की power minus fourteen upon point two five, दशमलव हटा के दो जीरो बढ़ा दो। लैम्डा अगर आप यहाँ से निकालोगे तो lambda equal to under root ले ले, 9 का अंडर रूट भैया 3, 25 का 5, ठीक है, ये टेन टू की power minus fourteen into hundred ten to minus twelve, बाहर आएगा ten to power minus six. Check करके देखो किसमें पूछा है, नैनोमीटर में पूछा भाई साहब। नैनोमीटर मतलब इसको टेन टू माइनस नाइन बनाना है, हजार से मल्टीप्लाई करो, हजार से डिवाइड करो। अगर हजार से डिवाइड करोगे तो नैनो बना देगा, टेन टू माइनस सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे तो भैया तीन हजार बटे पांच बराबर कितना आ जाएगा, छह सौ नैनोमीटर। आंसर भी छह सौ नैनोमीटर, खत्म सवाल। क्लियर है? बहुत सिंपल सवाल था, मैं इसे टफ तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ एग्जामिनेशन में विद इन टाइम लिमिट सवाल को पढ़ना, समझना और क्रैक करना। अगर किसी बच्चे ने विद इन टाइम लिमिट के साथ ये करा तो भाई साहब उसको तो मजा ही आ जाएगा। और कोई अगर उलझ गया शुरू के तीन चार लाइन में ही, जाहिर सी बात है, तो, तो फिर जाहिर सी बात है कि फिर वो सवाल को कहीं ना कहीं तो निपटा ही देगा, टाइम भी वेस्ट करेगा। तो खैर ऐसे क्वेश्चंस के लिए प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी होना जरूरी है। अगर ऐसे क्वेश्चंस पहले आपने पहले कहीं देखे होते हैं और एग्जामिनेशन में आते हैं तो बहुत जल्दी हम लोग करके निकल जाते हैं। और एग्जाम में अगर इस टाइप का क्वेश्चन आपको अनसीन टाइप का देखने के लिए मिले तो बेटा उसको ट्राई मत करना, उसको बाद में ट्राई करना, लास्ट में ट्राई करना, ठीक है। क्योंकि JEE Mains में सिक्सटी नहीं seventy to eighty percent question simple होते हैं, इस लेवल के नहीं होते, इससे थोड़े से, थोड़े से नहीं काफी डाउन लेवल के होते हैं। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, मैं पीछे हट रहा हूं। अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा, ठीक है। स्क्रीन को पॉज करें, ट्राई करें, मैं किनारे हो रहा हूं जल्दी से, मिनट से पहले, टाइम लिमिट दो मिनट हो गया। चलो मैं क्वेश्चन समझा देता हूं। क्वेश्चन में बेसिकली वो ये कहना चाह रहा है कि यार एक ऑब्जेक्ट रखी हुई है और यहां पर एक लेंस है, मैं नेक्स्ट पेज पे बना देता हूं यहां पर, और ये रहा भैया ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है तो रेज भैया ऐसे गई होंगी, जाहिर सी बात है। फाइनली जो इमेज है, ठीक, वो ऑब्जेक्ट पर ही बनी है। जैसे कि उसने बोला है कि फाइनली जो इमेज है वो ऑब्जेक्ट पर बनी है। तो बेटा यहां पर ध्यान से देखो कि लाइट रे जब यहां से गई होगी और वहां पर एक मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर है, तो ऑब्जेक्ट पर ही इमेज बनी है, तो इसका मतलब देयर आर टू पॉसिबिलिटी। मैं दोनों पॉसिबिलिटी डिस्कस कर देता हूं। पहली पॉसिबिलिटी क्या, ध्यान से देखना कि सर ये जो कॉन्वेक्स मिरर है या तो इस लेंस ने जो जो कि यहां पर कॉन्वेक्स लेंस है, इससे जो लाइट है रिफ्लेक्ट होके गई है, आइदर या तो वो इस पर परपेंडिकुलरली टकराई होगी ऐसे, क्योंकि परपेंडिकुलरली टकराने का मतलब क्या है कि जैसे परपेंडिकुलरली टकराई है अपने रास्ते पे लौट के वैसी वापस चली जाएगी। आपने ये चीज पढ़ी होगी कि मिरर पे, चाहे वो प्लेन मिरर हो, चाहे वो कॉन्वेक्स मिरर हो, कॉन्केव मिरर हो, जब भी कोई लाइट 90 डिग्री पे टकराती है, परपेंडिकुलरली टकराती है, मतलब एंगल आई जीरो होता है तो एंगल are भी जीरो हो जाता है, ठीक। तो इसका मतलब अपने पाथ को रिट्रेस कर लेती है और जहां से बेसिकली वो रेज आई थी बेसिकली वहां पे जाके इमेज बना देती है। मतलब सर यहां से अगर स्टार्ट हुई थी तो लाइटें गई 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 और जैसी टकराएगी फटाक से यहां से वो वापस होगी और फाइनली इमेज अपनी वहीं बना लेगी जहां पर ऑब्जेक्ट रखी थी, मतलब इसी जगह पर। केस नंबर वन, ठीक। हमारा जो आंसर है वो केस नंबर वन से ही आ जाता है। केस नंबर टू भी मैं तुम्हें बताऊंगा थोड़ी देर के बाद, ठीक। क्या ठीक है सर। तो उसने बोला क्या है यहां पर, उसने बोला है कि सर लाइट रे जो है बेसिकली ऑब्जेक्ट, सॉरी ऑब्जेक्ट पर ही इमेज बन जा रही है। तो इसका मतलब इससे टकराने के बाद लाइट जो है वो आपके कॉन्वेक्स मिरर पे 90 डिग्री पे टकराई होगी, ठीक है सर। और 90 डिग्री पे टकराने का क्या मतलब हो गया? 90 डिग्री पे टकराने का मतलब हो गया कि फाइनली ये जहां जाना चाह रही होंगी वो डिस्टेंस यहां से किसके बराबर होगी, रेडियस ऑफ कर्वेचर के। क्योंकि मिरर पे 90 डिग्री टकराने का मतलब है कि जो रेस है वो कहां जा रही है, उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर पे जा रही है। अब चेक करके देखिए क्या रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है क्या। Object is placed at a distance of 12 centimetre from a convex lens, convex focal, हाँ दे दिया ना फोकल लेंथ 15, इसका मतलब इसकी जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है मेरे भाई वो कितनी दे दी उसने, 30 दे दी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर अपन चलें नेक्स्ट उस पे, तो ये जो लाइट गई होगी ये कहां जा रही होगी, ये जा रही होगी भैया सीओसी पे, और इसकी रेडियस कितनी थी भाई 30, तो इसका मतलब ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, 30 सेंटीमीटर हो जाएगी। और ये वाली जो डिस्टेंस है ये कितनी देर रखी है चेक करो एक बार, ये 12 और ये 8, खत्म सवाल। अब इसमें देखो कोई अगर आपसे पूछे what is the focal length of this lens, मेरे हिसाब से you given है, ठीक, आपको इमेज पता चल गई, इमेज कितनी दूरी पर बनी है 38, ठीक, उसने इमेज 38 पर बनाई है, रियल इमेज बनाई है, तो आप यहां पर जो है लेंस फॉर्मूला लगा के आप बड़े आसानी से जो है इसकी फोकल लेंथ आप निकाल सकते हो। फोकल लेंथ निकल गया, इसका मतलब आप प्रिपेयर्ड रहे, कुछ भी पूछा जा सकता है। हो सकता है कि इसकी दोनों की इक्वी कॉन्वेक्स लेंस बोल के इसका रेडियस दे दे, इसका रेडियस दे दे, और सीधा तुझसे पूछ ले कि भैया हमें तू एक काम कर, मुझे इसका मीडियम बता दे, म्यू बता दे, लेंस का जो म्यू है वो बता दे। तो इसका मतलब इस लेंस के लिए यू पता है, वी पता है, आप इसकी फोकल लेंथ निकाल लोगे, ठीक। जैसे आप फोकल लेंथ आ जाएगा उसको बराबर कर दोगे mu minus one, one upon R one minus one upon R two, R one R two हो सकता है आपको गिवन हो, तो वहां से आप म्यू निकाल सकते हो, ठीक। अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन वाला क्या कहना चाह रहा है वो देख लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन वाला कहना चाह रहा है when the convex mirror is remove, अच्छा कॉन्वेक्स मिरर को हटा दिया, real and inverted images formed. अच्छा वो कहना चाह रहा है कि सर हमने इसको तो मिटा दिया, बोले मिटा दे, मिटा दिया तो ये हटाओ साले को उसको, ये ले। अगर आप इसको हटाओगे तो जो लाइट रे थी वो कहां जाके मिलेगी, वो लाइट रे कहीं यहां चली जाएगी। उसे इस बात से क्या मतलब, जैसे हट गया फटाक से वहां चली जाएगी। तो पूछा क्या है? The distance of the image from the object will be, ले भाई साहब वो कहना चाह रहा है बता दे ये जो इमेज बनेगी ये इमेज ऑब्जेक्ट से कितनी दूरी पर होगी। जोड़ ले भैया, बारह, बारह आठ बीस, बीस और तीस पचास, तो आंसर विल बी फिफ्टी। खत्म सवाल। ठीक ठीक है सर। सर ये तो JEE Mains का सवाल हो गया। अब मैं JEE Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात और आपको बता दूं, ठीक है, क्या कि ऑब्जेक्ट पर इमेज बनने वाले सवाल, ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस में देयर आर टू पॉसिबिलिटी, ठीक है। जो बच्चे JEE Advanced की प्रिपरेशन कर रहे हैं मैं उनके लिए बताया था, उनके लिए काफी अच्छा पॉइंट है वाला जो मैं डिस्कस करने वाला हूं कि सर सबसे पहले ध्यान से देखना, इस टाइप के क्वेश्चन में अगर ऑब्जेक्ट यहां पर है, ठीक है, और ऑब्जेक्ट पर ही इमेज बनी है, तो एक पॉसिबिलिटी तो ये होती है जो अभी हमने डिस्कस की कि लाइट रे गई और दूसरे मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पर पहले लेंस ने इमेज बना दी, ताकि ये इस पर 90 डिग्री टकराया और 90 डिग्री टकराया भैया तो जैसे जैसे गया वैसे वैसे वापस आके ऑब्जेक्ट पर ही क्या बन गई, इमेज बन गई। Case number one. Case number two और है, ये अच्छे सवालों के लिए है, अगर JEE Advanced में कभी आपको देखने के लिए मिल जाए तो जरूर ट्राई कीजिएगा, यहां से भी आंसर आते हैं काफी सारे कि सर अगर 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 इस ऑब्जेक्ट की इस लेंस ने इमेज दूसरे मिरर के पोल पे बना दी, मतलब सर लाइट रे ऐसे गई और इसने इमेज बना दी बिल्कुल यहां पर इस जगह पर, ठीक है, तब भी ऑब्जेक्ट पर इमेज बन जाती है। ठीक, कैसे बनेगी कि सर देखो ये जो लाइट रे गई है, गई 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 और यहां से इसने यहां इमेज बनाई, तो ये जितना एंगल होगा उतने ही एंगल पर क्या एंगल आई बराबर एंगल आर फोर होगा, तो क्या रिफ्लेक्शन ऐसा हो जाएगा, तो ड्यू टू सिमेट्रिसिटी ये वापस इमेज यही बना देगा। पास ऑन मारिए। तो इन बातों का ध्यान रखें, JEE Mains में तो नहीं लेकिन JEE Advanced के लिए इन बातों का ध्यान रखें। क्या कि देयर आर टू पॉसिबिलिटी, पहला कि पहले लेंस ने इमेज बनाई है दूसरे मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, या फिर पहले लेंस ने इमेज बनाई है दूसरे मिरर के पोल पर। पोल पे मतलब इस जगह पे, ताकि जो लाइट रे यहां से यहां रिफ्लेक्ट हुई है, जितने एंगल पे गई है उतने एंगल पर रिफ्लेक्ट हो गए, ड्यू टू सिमेट्रिसिटी ऑब्जेक्ट पर ही क्या बन जाए भाई साहब, इमेज बन जाए। पिछला जो क्वेश्चन था उस वाले, पिछले वाले क्वेश्चन में इतने डिटेल में जाने की कोई जरूरत नहीं थी, वो यहीं से ही हमारा क्वेश्चन हमारा आंसर आ जा रहा है। ठीक, चलो चाहो तो इसको नोट कर लेना बेटा, अच्छी बात है यहां पर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे ये रहा, बड़ा अच्छा सवाल है, इसको जरूर ट्राई करें जल्दी से। मैं स्टार्टिंग के चार पांच सवाल थोड़े से अच्छे लेवल के लूंगा, उसके बाद जो मेजोरिटी 70-80% क्वेश्चंस आते हैं फिर अपन उनको स्पीड से डिस्कस करेंगे। पहले थोड़ा सा दौड़ना सीख लेते हैं। स्क्रीन को पॉज करें बेटा, क्वेश्चन को ट्राई करें जल्दी।
कर लिया ट्राई। चलो बेटा, इस टाइप के क्वेश्चंस ना, अ, पूछे गए हैं, दो तीन बार पूछे गए JEE Mains में, तो बिना किसी जल्दबाजी के हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। ठीक, देख उन्हें सबसे पहले बोला कि भाई एक्स वाई प्लेन है, तो पहले तो एज्यूम करो, ठीक है, जिस रूम में तुम बैठे हो, जिस कमरे में तुम बैठे हो, जिस टेबल चेयर पे भी तुम बैठे हो, तो वहाँ थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए पहले एक्स वाई जेड एक्सिस मान लो। ठीक, थोड़ी देर के लिए मैं मान लेता हूँ यार, चल इधर एक्स एक्सिस है, इधर वाई एक्सिस है, ऊपर जेड एक्सिस है। ठीक, तो उन्होंने बोला X Y plane <clears throat> be taken as a boundary between two transparent media M1 and M2। M1 जो है वो भैया Z पॉजिटिव के लिए है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट टू है। इसका मतलब तुम ऐसे समझो कि सर अगर इसको मैं एक्स वाई प्लेन मान लूं, ठीक है, इस तरफ एक्स इस तरफ वाई, तो ऊपर तो हो गया Z पॉजिटिव वाला Z, एक्स से वाई की तरफ उंगली घुमाते हैं तो अंगूठा जो होता है ना राइट हैंड वाला, वो आपको जेड डायरेक्शन देता है, और नीचे की तरफ क्या हो जाएगा माइनस जेड। तो उसने बोला सर यहां जो मीडियम है वो रूट टू है और नीचे जो मीडियम है वहां पे ऐसा बोला विद जेड निगेटिव जो मीडियम है वो क्या है भाई साहब रूट थ्री है। ठीक, इसका मतलब ये बाउंड्री लाइन है, यहां जो मीडियम है वो रूट टू है, यहां जो मीडियम है वो रूट थ्री है। तो इसका मतलब अगर मैं लाइन खींचूं तो आप बोलोगे कि सर यहां पे तो म्यू बराबर रूट टू है और यहां पर जो है म्यू बराबर रूट थ्री है। ठीक है सर, क्वेश्चन समझ में आ गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ, अब उसने बोला कि भाई साहब a ray of light travelling in M one, मतलब इसमें एक ray ऑफ लाइट आई है and along the direction given by the vector, भैया इस दिशा में एक लाइट रे आई है। ठीक, तो अब आपको ये दिशा समझनी पड़ेगी। तो ध्यान से देख, four root three I cap, ठीक, minus three root three J cap और माइनस फाइव के कैप, इस डायरेक्शन में जो है बेसिकली इंसिडेंट रे आई है। अब ठीक है, इस incident on the plane of the separation, उसने बोला value of the difference between the angle of incidence in M one and the angle of refraction in M two will be. भैया वो सीधी सच्ची बात यह है, तो उससे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन ना पूछ रहा, उसने तो उससे दोनों ही पूछ ली। उन्होंने कहा भैया एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी निकाल, एंगल ऑफ इंसिडेंस भी निकाल और दोनों का डिफरेंस भी निकाल। तो सवाल बेसिकली बहुत अच्छा है, एग्जाम में कभी क्वेश्चंस आए ऐसे क्वेश्चंस को बेटा लास्ट में करते हैं, आओ इसको टैकल करने की कोशिश करते हैं। सर देखो, इतना तो पता है रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्रैक्शन होगा तो इसका मतलब म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन आर, तो म्यू वन गिवन है, म्यू टू गिवन है, साइन आई अगर मुझे आई पता चल गया, आर मेरे को पता चल जाएगा। आई कैसे निकालूं कि सर एक बात बताओ, जो रिफ्रैक्शन में हम लोग देखा करते थे एंगल आई, वो किसके साथ होता था? नॉर्मल के साथ होता था। सर ये बाउंड्री है, मैंने कहा ठीक है, एक्स वाई प्लेन अगर बाउंड्री है तो इस पर जो नॉर्मल होगा वो किधर होगा? जेड एक्सिस की तरफ। तो बेसिकली मुझे निकालना है इस एंगल ए ने जेड एक्सिस के साथ कितना एंगल बनाया, ठीक, इस एंगल ए ने जेड एक्सिस के साथ कितना एंगल बनाया। और इसके लिए तुझे याद होगा वेक्टर में हम लोग पढ़ा करते थे कि सर ए बराबर A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap, अगर हम किसी वेक्टर को रिप्रेजेंट करते थे the angle made by the vector A with the Z axis, अगर हम लोग गामा से दिखाते थे, याद है अल्फा बीटा गामा, तो कॉस गामा हम लोग लिखा करते थे A Z upon mod of A.
ठीक, बस हो गया सवाल। ये z axis के साथ एंगल होता था, अब मुझे z axis के साथ ही एंगल चाहिए, तो भैया बताना कितना आएगा, ए जेड, ए जेड कितना भाई, माइनस फाइव, चलन दे कोई दिक्कत नहीं है। मॉड ए, मॉड ए कैसे निकालेगा, चार रूट थ्री का स्क्वायर, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं भाई, चार चौक सोलह तिया अड़तालीस, ओहो, प्लस तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, प्लस पांच पंजे पच्चीस। बड़ा खतरनाक जा रहा है भाई साहब ये तो, ठीक है। आजा सॉल्व कर लेते हैं। देख चालीस और बीस साठ, साठ और बीस अस्सी, ठीक, अस्सी और ये कितना हो गया अस्सी और बीस, अब ये तो सौ हो गया भाई साहब, ये तो प्रॉपर सौ निकल के आ गया, तो सौ बाहर आएगा दस, ये निकल के आ गया माइनस हाफ। इसका मतलब ये हुआ जो गामा की वैल्यू आ गई वो कितनी निकल के आ गई होगी यहां पर सिक्सटी डिग्री। बात समझ में आ रही है, मैग्नीट्यूड में ले रहा हूं। अच्छा सर गामा सिक्सटी क्यों हुआ, ये तो एक सौ बीस होना चाहिए। मैंने कहा ठीक है ठीक है, बिल्कुल करेक्ट बात है, तू ऐसा समझ यहां पर गामा की वैल्यू तो एक सौ बीस ही बोल, ठीक, मगर ये जेड एक्सिस के साथ आई है, ठीक, ऊपर की तरफ प्लस जेड एक्सिस है, तो इसके साथ जो एंगल इंसिडेंट रे अगर ऐसे आई है तो ये वाला एंगल एक सौ बीस हो गया, तो उधर वाला एंगल कितना हो गया सिक्सटी हो गया। तो मैं सीधा बोलूंगा कि सर अगर लाइट रे यहां पर ऐसे टकराई है तो ये वाला जो एंगल हमको चमकेगा वो कितना होगा भाई साहब, सिक्सटी डिग्री चमकेगा। खत्म, सवाल निकल आ गया। सब म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन आर, खत्म सवाल। ठीक है, आज आप कुटा पुटर कर लो, सॉरी यहां पे रूट थ्री होगा। साइन सिक्सटी क्या होगा, root three by two, root three root three cancel out हो गया, साइन आर, आर बराबर निकल के आ गया पैंतालीस डिग्री और आर फोर्टी फाइव डिग्री निकल के आ गया। तो उसने क्या पूछा, डिफरेंस पूछा है, आई माइनस आर का डिफरेंस अगर आप निकालोगे सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव बराबर कितना निकल के आ जाएगा, पंद्रह डिग्री। खत्म सवाल, क्लियर है। I hope इस क्वेश्चन से आपको एटलीस्ट लैंग्वेज को क्रैक करना, थोड़ा सा इंग्लिश इंप्रूव करना, किस तरह physics पूछी जा रही है वो काफी हद तक आपको सीखने के लिए मिला होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैं हो रहा हूं पीछे भैया, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन, अबे सुनना और भी पूछ सकता है इसमें, ठीक है, और भी पूछ सकता है, पूछने के लिए तो खैर क्या पूछ सकता है सर, मैंने कहा देखो ये भी पूछ लेगा कि मान ले यहां पे रिफ्लेक्शन हो रहा होता, ठीक है, तो रिफ्लेक्टेड ray जिस ये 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 जो इंसिडेंट ray थी अब रिफ्लेक्ट जब होगी तो वो किस तरफ जाएगी, ठीक। तो उसके लिए आपको याद होगा कि इस जब हम लोग एंगल आई बराबर एंगल आर पढ़ते हैं तो vector form of angle I और एंगल आर जब पढ़ते हैं उसका वहां पे इस्तेमाल होगा। खैर वो JEE Advanced की तरफ चल जाएगा, JEE Mains में तो ये सब चीजें नहीं पूछेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा। स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें जल्दी से, मिनट से पहले मैं हो रहा हूं किनारे।
हो गया भाई, बहुत ही सिंपल सवाल था, ठीक है। अगर तू सिंपल मेजरमेंट भी देखेगा ना तो भी तुम बोलोगे सर अगर ये पोल है, ठीक है, तो ये जो स्फीयर है देख दो चार छह आठ दस बारह चौदह सोलह, इसका मतलब इसकी रेडियस जो है आप सोलह सेंटीमीटर या फोकल लेंथ जो है आप आठ सेंटीमीटर मान के सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो तेरे सामने एक ऐसा कॉन्केव मिरर तुझे दिखाई दे रहा होगा कि ऑब्जेक्ट कहां पे रखी है सर, दस पे रखी है, ये रहा ऑब्जेक्ट दस सेंटीमीटर दूरी पर और इसकी फोकल लेंथ जो है वो आठ सेंटीमीटर है, माइनस आठ है बेसिकली अगर आप मेरा फॉर्मूले वैल्यू पुट करोगे तो। इसके बाद तेरा जैसा मन करे क्वेश्चन को करने का वैसे कर ले। काफी बच्चे ये चीज याद रख लेते हैं कि ऑब्जेक्ट को यहां रखेंगे तो इमेज कहां बनेगी, क्या क्या उसकी जो है नेचर होगा। अगर आप वैसे आप ट्राई करना चाहो वैसे ट्राई कर लो। मुझे अक्सर याद रखने में दिक्कत होती है तो मैं एक काम करता हूं, मैं हिट एंड ट्रायल से कर लेता हूं। क्या सर यहाँ पे चुपचाप यू की वैल्यू माइनस दस हो गया और एफ की वैल्यू माइनस थ्री हो गया, मेरा फॉर्मूला लगाओ और मेरा फॉर्मूला लगा के भैया चेक करके देख ले कैसी इमेज बन रही है, रियल बन रही है, इन्वर्टेड बन रही है, कैसी बन रही है। अगर मैग्निफिकेशन निगेटिव आ गया इसका मतलब इन्वर्टेड बन रही है, मैग्निफिकेशन एक से कम आ गई मतलब छोटी बन रही है, और अगर वी तेरा निगेटिव आ गया इस केस में तो इसका मतलब रियल इमेज बन रही है। अगर बी पॉजिटिव आता तो वर्चुअल इमेज बनती। खत्म सवाल, ये तेरा होमवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैसे इसका आंसर तो अब तक काफी लोग पता कर ही चुके होंगे, डी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ठीक। अब थोड़े से लैंग्वेजेस को क्रैक करना आना है बेटा, मैं पीछे किनारे हट रहा हूं, ठीक है, ये लो मैं किनारे हो रहा हूं, क्वेश्चन को ट्राई करें जल्दी से फटाक से। हो गया। अब बेटा ये सवाल जल्दी से होता नहीं है, टू बी ऑनेस्ट बोलूं मैं, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, ठीक है, एक बार इसको देख लो, एग्जाम में आए मत करना, छोड़ के निकल जाना, ठीक। JEE Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी कुछ इससे सीखने के लिए मिलेगा, आओ वो देखते हैं हम लोग, ठीक। सर आप ऐसा क्यों कह रहे हो छोड़ के निकल जाना, वो तो खुद अभी रियलाइज करेगा, ठीक है। देखो ध्यान से देखो, बड़े ही आराम से बिना किसी जल्दबाजी क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। उन्होंने बोला यार एक ऑब्जेक्ट है 2.4 मीटर का मतलब हो गया 240 सेंटीमीटर दूरी पर लेंस से दूर आपने उसको रखा, ठीक है। तो उसने जो इमेज बनाई है वो 12 सेंटीमीटर दूरी पर उसने इमेज बना दी है, कहीं यहां पर स्क्रीन पर, ठीक। इन शॉर्ट you तुझे गिवन है, वी तुझे गिवन है, मैं ये मान के चलता हूं कि फोकल लेंथ तू निकाल देगा, ठीक है। physics समझा रहा हूं, कैलकुलेशन तो अपने आप करना बाद में, ठीक है, ठीक है सर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हुआ क्या, हुआ ये कि भाई यहां पे लगा दिया लेंस, सॉरी स्लैब, इस जगह पर एक गुलाबी स्लैब रख दिया। अब सर आपने क्वेश्चन क्यों उठाया फिर, मैंने कहा चल ठीक है, इसी बहाने स्लैब के साथ खेलने के लिए मिल जाएगा और क्या। तो जैसे ही आपने स्लैब लगा, स्लैब करता क्या है, स्लैब करता है in the direction of incident ray जो इंसिडेंट ray होती है उसको थोड़ा आगे शिफ्ट कर देता है। इंसिडेंट ray मतलब in the direction of incident ray, जहां भी इमेज बनी होगी उसको थोड़ा सा आगे खिसका देगा, शिफ्ट कर देगा। और शिफ्ट का फॉर्मूला क्या होता था, शायद आपको बताओ कि स्लैब में शिफ्ट का फॉर्मूला होता था T one minus one upon mu. अगर मैं वैल्यू पुट करूंगा, where T is the thickness, thickness उसने बोल रखी है कितना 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 वन सेंटीमीटर, आप बोलोगे सब one into one minus one point five की जगह मैं लिख देता हूं थ्री बाई टू, ये निकल के आ जाएगा एक बटा तीन। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि पहले अगर लाइट ray आपकी 12 सेंटीमीटर दूरी पे जाके अगर मिल रही थी तो स्लैब रखने की वजह से, कि ध्यान से देखना, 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 अब जो केस होगा स्लैब ना रखते तो इमेज भैया यहां बनती, स्लैब रखने की वजह से ये आगे की तरफ कहीं ऐसे शिफ्ट कर देगा और ये डिस्टेंस होगी, ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी एक बटा तीन। और आपने जो स्क्रीन रखी थी ना, वो स्क्रीन थी आपकी ये वाली, ये थी आपकी स्क्रीन। स्क्रीन। तब इसने पूछा कि देखो भाई, हम स्लैब तो ऐसे ही रहने देंगे, स्लैब नहीं हटाएंगे, ठीक। उन्होंने बोला अब तुम ये बता दो कि इस ऑब्जेक्ट को मैं कितना खिसका दूं। क्या बोला? इस ऑब्जेक्ट को मैं कितना खिसका दूं कि ये जो फाइनल इमेज बनी है आई टू, वो वहां ना बने, वो स्क्रीन पे ही बन जाए। सीधी सी बात ये, ठीक है। उसने बोला है कि अब ऑब्जेक्ट को कितना खिसका दो कि जो फाइनल इमेज हमारी कहीं जाके बनी है वो स्क्रीन पे बन जाए। तो इसका मतलब इन शॉर्ट, ध्यान से समझना, कंसेप्ट समझने की कोशिश करना कि मैं बेसिकली क्वेश्चन से हम लोग ये सीख सकते हैं कि अगर सपोज मैं अगर वी, इसने ये जो लेंस था जहां इमेज बनाएगा उसको एक बटा तीन ही आगे खिसका देगा, ठीक है सर, आगे खिसका देगा। तो अगर मैं ऐसा बोलूं कि लेंस ने इमेज अगर 12 माइनस एक बटा तीन पर बनाई, समझना ध्यान से मेरी बात, कि अगर लेंस ने इमेज जो है 12 माइनस एक बटा तीन पे बनाई तो जो स्लैब होगा स्लैब एक बटा तीन और आगे खिसका देगा, और एक बटा तीन और आगे खिसक गया तो इसका मतलब प्लस एक बटा तीन करेगा तो one by three, one by three cancel out हो जाएगा। तो जो फाइनल इमेज बनेगी वो वापस 12 पे बन जाएगी और 12 पर ही तूने स्क्रीन रख रखी है, ठीक। तो इसका मतलब लेंस के द्वारा जो फाइनल इमेज बननी चाहिए वो यहां पर बननी चाहिए, और लेंस की फोकल लेंथ बेटा तुम निकाल चुके हो, तो क्या सॉल्व करके यहां से लेंस की फोकल लेंथ आपको पता है, लेंस कहां इमेज बनाएगा भी आपको पता है, तो इसका मतलब क्या यू आप निकाल लोगे, और अगर आपने यू निकाल लिया तो इसका मतलब सब कुछ तो आ गया। सब कुछ कैसे, सब पहले ऑब्जेक्ट को कहां पे रखा था 240 पर, अब आप यू निकाल लोगे कि अब यहां पे रखो तो कितना खिसकाओगे, आप दोनों का डिफरेंस लोगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। तो अगर कोई पूछेगा what will be your answer, तो आप बोलोगे सर आंसर हो जाएगा जो भी आएगा यू में से 240 का।
खत्म कहानी। क्लियर है? समझने के लिए काफी सारी चीजें थी इसमें, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं। क्वेश्चन वाले ने बोला है, देख भाई ऑब्जेक्ट को रखा 240 सेंटीमीटर दूरी पर तो इमेज बनी 12 सेंटीमीटर पर, ठीक है, 12 सेंटीमीटर पर स्क्रीन थी, वहां पर हमने इमेज बना दी, करेक्ट है। अब हमने लगा दिया स्लैब, स्लैब लगा दिया तो इमेज जाहिर सी बात है अब 12 सेंटीमीटर आगे तो नहीं बनेगी, अब स्लैब के द्वारा भी रिफ्लेक्शन होगा और स्लैब क्या करेगा, इंसिडेंट को और आगे धकेल देगा, कितना, 1/3 धकेल देगा, फाइनल इमेज कहीं और बन गई। वो कह रहा ना ना हमको फाइनल इमेज कहीं और ना बनानी, हमको तो साला वहीं बनानी है उसी स्क्रीन पे। तो फिर क्या करो, बोले बताओ ऑब्जेक्ट को कितना शिफ्ट कर दे। मैंने कहा अच्छा, अब एक नया सवाल हो गया, क्या कि सर ऑब्जेक्ट को कितना शिफ्ट कर दे, शिफ्ट तो भाड़ में जाओ, पहले आप देखो ऑब्जेक्ट को कहां रखते हैं। क्या फोकल लेंथ आपको पहले निकाल चुके हैं आप लोग लेंस की, ठीक है सर, सर लेंस कहां इमेज बनाए कि फाइनल इमेज स्क्रीन पे बने, तो आप बोलोगे 12 माइनस एक बटा तीन पर, 12 माइनस एक बटा तीन पर आप बनाओगे तो प्लस एक बटा तीन जो स्लैब है वो और आगे शिफ्ट कर देगा, तो 12 माइनस एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन वो वाले टर्म तेरे कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो final image will form at a distance of 12 centimetre from the lens, और 12 सेंटीमीटर दूरी पर ही आपने क्या रख रखी है भाई साहब, स्क्रीन रख रखी है, तो तेरी इमेज बन गई, फोकल लेंथ पता है, यू निकल के आ जाएगा, यू आ गया, 240 में से घटा दे, कितना शिफ्ट करोगे वो निकल के आ जाएगा। I hope आप तुम समझ गए होंगे क्वेश्चन में क्यों ऐसा कह रहा था कि ऐसे सवाल को आखिरी में करना है, क्योंकि बेटा लैंग्वेज में लैंग्वेज क्रैक करना प्लस कैलकुलेशन, क्योंकि मैं बोल दिया तुझे कि भाई एफ निकाल लेना, लेकिन एफ निकालने में लंका लगेगी, कैलकुलेशन अच्छी खासी आएगी यहाँ पर। खैर मैंने पूरा क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर दिया है, बाकी कैलकुलेशन वाला पार्ट इज योर होमवर्क। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें जल्दी से। चलो, उन्होंने बोला था image of object place in air formed by a convex refracting surface is at a distance of 10 centimeter behind the surface. ठीक है भाई साहब, image is real and that of the distance of the object from the surface is 2, 2 by second by third, भैया 2 by third है बेसिकली ये। The wavelength of the light inside the surface is इतने times the wavelength in air. भैया वेवलेंथ के साथ खेलने का मतलब समझ रहा है, म्यू के साथ खेलना चाह रहा है वो तेरे को, ठीक है, म्यू के साथ खेलना चाह रहा है। Radius of the curve surface, try कर बेटा जल्दी से, हो गया। चलो देखते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन वाला ये कहना चाह रहा है यार एक जो है कॉन्वेक्स रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, ठीक है। अब यहां पर म्यू देने की बजाय उसने थोड़ा सा लैम्डा के साथ गेम खेल दिया, उसने wavelength of the light inside the surface is two by third times the wavelength in air. इसका मतलब अगर मैं बोलूं कि यार यहां म्यू की वैल्यू 1 है तो यहां जो म्यू होगा वो थ्री बाई टू हो जाएगा, क्योंकि जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है फ्रीक्वेंसी रहती है सेम, ठीक है, लेकिन उसकी वेवलेंथ जो है वहां पर चेंज हो जाती है। मैं यहाँ पे देख ले, यहाँ पे एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ कि लाइट अगर मैं ऐसा बोलूं कि सपोज किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो जो फ्रीक्वेंसी रहती है मेरे भाई वो रहती है सेम, और v बराबर f लैम्डा, ठीक, तो आपको पता होगा जो वेलोसिटी होती है लाइट की वो v बाई म्यू टाइम्स हो जाती है, तो इसका मतलब जो लैम्डा होगा वो लैम्डा बाई म्यू टाइम्स हो जाता है। तो ये आपने ray optics में भी पढ़ा होगा, जहां पर म्यू क्या होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक, ठीक है सर, ओके। बेसिकली v नहीं, मुझे यहाँ पे c लिखना चाहिए, अगर ये c होता है तो c बाई म्यू टाइम्स हो जाता है। तो ये बेसिकली वही कहना चाह रहा है कि जो वेवलेंथ है वो टू बाई थ्री टाइम्स हो गई है। तो इसका मतलब जाहिर सी बात है जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा उसका जो रेशियो होगा थ्री टू टू हो जाएगा। नेक्स्ट, और दूसरी बात यार रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू बाई थ्री तो होगा नहीं, ठीक है ना, एक से तो ज्यादा ही होना है। ठीक, नेक्स्ट, अब उसने क्या बोला है, इमेज इज रियल, ठीक है, सारी चीजें छोड़ो, मुद्दे पे आओ, लौट के क्या कहना चाह रहे हो। अब लगाते हैं भाई साहब रिफ्रैक्शन वाला formula, image of an object placed in air, ठीक है, ऑब्जेक्ट कहीं यहां पे रखी हुई है, कितने डिस्टेंस दूरी पर पता नहीं, यू मान लो, ठीक, ठीक है। Formed by the convex refracting surface is at a distance of 10 meter behind the surface। इसका मतलब जो इमेज बनी है आपकी वो कहीं यहां पर बनी है और कहानी कुछ ऐसी है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, image is real and that of the distance, हाँ अब मुद्दे की बात उसने यहां पे भी दी है, and at of the distance of the object from the surface is two by third. Basically वो ये कहना चाह रहा है, थोड़ा सा लैंग्वेज का इशू है, क्या है, क्या कहना चाह रहा है, ध्यान से देखना कि जो इमेज की जो डिस्टेंस है जो कि 10 है, वो ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है इसकी टू बाई थ्री है, मतलब टू बाई थ्री है ऑफ यू। तो दैट मीन्स जो यू निकल के आ गया वो निकल के आ गया 15। आई थिंक क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो चुका है, यू आपको पता है, वी आपको पता है, ठीक। और आपसे पूछ लिया रेडियस ऑफ कर्वेचर, क्या कर दे भैया, जल्दी से फॉर्मूला लगा दे सब, म्यू टू बाई वी, ठीक, म्यू टू वन पॉइंट फाइव लिख दे रहा हूं मैं, mu two by V, V कितना हो जाएगा भाई साहब 10 minus mu one by U, U कितना है माइनस पंद्रह, विद साइन कन्वेंशन के साथ रखना है तेरे को, ठीक है, equal to mu two minus mu one, one point five minus one by R, R क्या लिखोगे प्लस, खत्म कहानी। इसके बाद जो भी आपका आंसर आएगा दैट इज करेक्ट। आओ कैलकुलेशन कर लेते हैं, जब इतना किया है तो, तो भैया डेढ़ सौ तो आ गया देख एलसीएम, ठीक है, डेढ़ सौ एलसीएम आ गया, डेढ़ सौ नहीं डेढ़ सौ ठीक है, ये कितना है पंद्रह और ये कितना है पंद्रह, दो सौ पच्चीस, बाईस दशमलव पांच प्लस दस, ये प्लस आ जाएगा, दैट इज इक्वल टू डेढ़ में से एक गया आधा, एक बटे टू आर, ये कितना हो गया भाई तेईस बाईस और दस, बत्तीस दशमलव पांच, तो आप लिखोगे थर्टी टू पॉइंट फाइव बटे डेढ़ सौ, भैया कैलकुलेशन ना पूरा ही परेशान करेगा ये, बटे टू आर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे, ये कितना हो जाएगा बत्तीस दूनी चौसठ पैंसठ, sixty five R equal to डेढ़ सौ, ठीक है, आर बराबर कितना आ जाएगा डेढ़ सौ बटे सिक्सटी फाइव, कितने से कट रहा है मेरे हिसाब से तो डेढ़ सौ बटे पैंसठ, पांच से ही कटेगा भैया, तीस बटे तेरह पंजे पैंसठ, ठीक है। आंसर किस फॉर्म में पूछा उसने, उसने बोला है कि आंसर जो है समथिंग बाई थर्टीन होना चाहिए, तो समथिंग की वैल्यू कितनी होगी। समथिंग की जो वैल्यू, बड़ा परेशान कर रहा है माइक यार, ये स्पीड ही नहीं बनने दे रहा है। जो समथिंग की वैल्यू वो कितनी हो जाएगी, थर्टीन हो जाएगी। जैसा कि आपने देखा अभी तक मैंने जितने चार पांच सवाल लिए बेटा वो सारे अच्छे लेवल के सवाल लिए थे। उन क्वेश्चंस में क्या था कि थोड़ा सा लैंग्वेज होती है, लैंग्वेज को करेक्ट करना होता है, सुकून से देखना होता है, और ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस अगर आपने पहले कर रखी होती है तो एग्जामिनेशन में आप एक स्पीड मेंटेन कर सकते हो। उसके बाद बेसिक फंडा होता है, सिंपल फॉर्मूला होता है। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, अपन लोग बाद में करेंगे, ठीक। अब थोड़ा सा चलते हैं उन क्वेश्चंस की तरफ जो कायदे में सच में होने वाले सवाल होते हैं, सिंपल होते हैं, जिसको नोट करना है नोट कर लें। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये ले भाई, नहीं ये रहा क्वेश्चन, फटाक से स्क्रीन को पॉज करो, जल्दी क्वेश्चन को ट्राई करें मिनट से पहले। हो गया बेटा? ऐसे सवालों से लेंस मिरर सारे एक साथ खेलना सीख जाओगे आप, सारे एक साथ, ठीक है। चलो आप देखते हैं क्वेश्चन वाला ये कहना चाह रहा है कि देखो यहां पर है एक कॉन्वेक्स लेंस जिसकी फोकल लेंथ शायद गिवन है पॉइंट पांच। एक ऑब्जेक्ट रखी भाई साहब यहां पर और उसकी जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस दे रखी है एक मीटर। जाहिर सी बात है भैया फोकल लेंथ दे दिया और यू दे दिया, वी तो आप निकाल ही लोगे। तो मैं सीधा यहां पे निकाल रहा हूं, ध्यान से देखो। तो अगर आप वी निकालोगे लेंस के केस में, मैं सीधा फॉर्मूला लगाता हूं U F upon U plus F, one upon V minus one upon U बराबर वन अपॉन एफ करो, या ये लगाओ, मुझे ये बेटर लगता है क्योंकि एलसीएम एलसीएम लगाना इसमें नहीं पड़ता है, ठीक। यू की वैल्यू कितनी है sir, minus one, focal length की वैल्यू कितनी है पॉइंट पांच, फिर यू की वैल्यू माइनस वन प्लस पॉइंट पांच। अगर अपन चेक करें ऊपर आ जाएगा पॉइंट पांच, नीचे आ जाएगा पॉइंट पांच, तो बी निकल के आ गया मेरे भाई वन। इसका मतलब ये हुआ कि जो फाइनल इमेज बनेगी वो आप फाइनली ये बंदा जो इमेज बनाएगा वो इमेज भैया कहीं यहां पर बना देगा एक मीटर दूरी पर। और भाई और होना भी चाहिए, फोकल लेंथ का दुगना है, टू एफ पे रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट टू एफ पे रखता था तो इमेज भी टू एफ पे बनती थी, रियल बनती थी, ठीक है सर। अब, अब उसने बोला है कि एक लगा दिया भैया आगे की तरफ गुलाबी लेंस, और उसकी जो यहां से दूरी है वो दो मीटर पर है। तो यहां से जो लाइट रे गई होगी, जो है कन्वर्ज हो गई होगी, यहां बैठने वाली तो है नहीं कि भैया बैठ गई अब यहीं बैठी रहेगी, ऐसा तो है नहीं। अब ये लाइट रे जाएगी और वापस मिरर से टकराएगी, तो मिरर के लिए ये हो जाएगा रियल ऑब्जेक्ट, ठीक, क्योंकि मिरर के लिए इंसिडेंट रे तो ये हो गई, ये रे मिरर के लिए इंसिडेंट रे है, तो ये जो इमेज बनाई थी इस लेंस ने वो इस मिरर के लिए ऑब्जेक्ट हो जाएगी। कैसी ऑब्जेक्ट हो जाएगी, रियल ऑब्जेक्ट हो जाएगी। तो जैसे ही टकराएगा मिरर पे एंगल आई बराबर एंगल आर फॉलो होगा, और इस ऑब्जेक्ट की, ये ऑब्जेक्ट है, इसको मैं थोड़ी देर के लिए I one कह देता हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना, I one is the real image form by this lens and it will behave like a real object for the mirror, ठीक। अब सर इस I one की जो इमेज बनाएगा लेंस वो कहीं यहां पर बन जाएगा इक्वल डिस्टेंस दूरी पर, पीले कलर से दिखा देता हूं मैं आई टू।
ठीक, कैसे कि सर ये जो लाइट रे ऐसे गई है, टकरा के लाइट रे फिर वापस ऐसे आएगी इस तरीके से, और पीछे अगर एक्सटेंड करोगे तो कहीं यहां से आते हुए दिखाई दे रही होगी। ठीक है सर, और ये आपको पता ही है प्लेन मिरर के केस में जितनी दूरी पर ऑब्जेक्ट रखा होता है परपेंडिकुलरली दूरी पर, उतनी दूरी पर इमेज बनती है। तो इसकी जो रियल ऑब्जेक्ट थी कितनी कितनी दूरी पर था, एक मीटर दूरी पे था, क्योंकि ये दो मीटर, ये एक मीटर, तो ये एक मीटर, that means ये भी आपका एक मीटर ही हो जाएगा। करेक्ट, ठीक है सर, एक मीटर हो गया। अब मैंने कहा अब आंसर नहीं आया है ये, अभी अभी होल्ड करो। अब जो लाइट रे मिरर से टकरा के आई होंगी वो वापस इस लेंस से फिर से इंटरेक्ट करेगी। अब तुम ये नहीं कहना कि काफी बच्चे कहते हैं सर कहां कर रही है सर, सर ये तो ऐसे निकल गई ना और ये ऐसे निकल गई, कहां इससे इंटरेक्ट कर रही है। मैंने कहा यार ये तो मैंने दो लाइट रे बनाई है, क्या कुछ एक लाइट रे ऐसी भी तो होंगी, देख कैसी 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 कैसी, कौन सा कलर से दिखाऊं मैं, सफेद कलर से दिखाई दूं, ये भी तो होंगी ना, ये वाली, ये देख वापस आई, देख इस तरीके से इंटरेक्ट करेंगे ना। हमारे पास सामने तो इन्फाइनाइट लाइट रे दो ही थोड़ी ना यार। तो इसका मतलब जो मैंने सफेद वाली दिखाई ना, देख गई टिंग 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 टिंग, टपाश से यहां इमेज बनी गई, यहां टकराई और लौट के देख वापस फिर से यहां पर लेंस से टकराई। तो इसका मतलब इंसिडेंस रे का, सॉरी रे का फिर से लेंस के साथ इंटरेक्शन होगा। तो इस सवाल में बेसिकली जाते टाइम लेंस के साथ इंटरेक्शन हुआ, फिर मिरर के साथ हुआ, फिर मिरर से लाइट टकरा के वापस आई, फिर वापस लेंस से टकराई। तो बेसिकली यहां पे दो बार तो लेंस फॉर्मूला काम करेगा, एक बार तेरा मिरर काम करेगा। तो अब जब दोबारा होगा, मैं लिख देता हूं यहां पे फोर सेकेंड रिफ्लेक्शन के लिए आप बोलोगे सर ये कहां से आता दिखाई देगा, आई टू से, तो यू तो तेरा हो गया माइनस थ्री, ठीक, और जो फोकल लेंथ है वो तेरा है पॉइंट पांच, मतलब सेकंड केस ना मेरे भाई तेरा ये हो गया, ये दिस इज योर आई, ये हो गया सेकंड केस ऐसा। अब बता दो भैया इमेज कहां बनेगी, ठीक। अब सेकंड केस के लिए इंसिडेंट रे क्योंकि ये सफेद वाली होगी तो इसका मतलब इस तरफ की डायरेक्शन पॉजिटिव हो जाएगी, साइन कन्वेंशन तेरे सारे बदल जाएंगे, तो इस तरफ पॉजिटिव हो गया है, बस खत्म कहानी, लगा दे फॉर्मूला सीधा। तू बोलेगा सर देखो अगर अपन यहां पर v निकालेंगे तो v बराबर निकल के आएगा v equal to U F upon U plus F. मैं सीधा वैल्यू लिख रहा हूं, देख यू एफ मल्टीप्लाई कर, माइनस तीन गुणा पॉइंट पांच, पांच से पंद्रह, माइनस वन पॉइंट फाइव बटे दोनों को जोड़ेगा तो ये आ जाएगा माइनस टू पॉइंट फाइव, ठीक है। ये हो गया पंद्रह बटे पच्चीस माइनस माइनस गया तीन बटे पांच, तीन बटे पांच कितना होता है पॉइंट छह, ठीक है। इसका मतलब जो फाइनल इमेज बनेगी वो ये जो लेंस है, लेंस के पॉइंट छह दूरी पर कहीं यहां जाके बनेगी, फाइनल इमेज यहां बनेगी। आई ये है सारी, ठीक। अब इसके बाद ये लाइट रे जो इधर है, अब तो इस तरफ चलेगी, अब वो मिरर के लिए ना ही ऑब्जेक्ट रहेगी ना ही वो इमेज रहेगी। बेसिकली यहां पे तीन इवेंट होने के बाद लाइट तो चलेगी उस तरफ, तो फाइनल इमेज will form यहां पर। और ये डिस्टेंस कितनी है, 0.6। अब आराम से देखो, पहला option 1 metre from the mirror, ना भैया मिरर तो यहां से 2 मीटर दूरी पे था, ये 2 मीटर और इधर 0.6 मतलब 2.6 दूरी पे था। फाइनल इमेज चेक करके देख, ये लाइट रे जो है सच्ची मुच्ची में यहां जाके मिली है, इसका मतलब रियल इमेज बनेगी। तो इसका जो आंसर होगा या तो सी या फिर D, real 2.6 metre from the mirror. Clear है? सीखने के लिए बेटा बहुत अच्छा सवाल था, JEE Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा क्वेश्चन था, चाहो तो आप इसको नोट कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ट्राई करो बेटा जल्दी से, मैं किनारे हो रहा हूं। हो गया भैया, बहुत ही सिंपल सवाल था। उसने बोला एक ऑब्जेक्ट है 30 सेंटीमीटर दूरी पर कॉन्केव मिरर से दूर रख दिया, रख दे भैया, ये रहा ऑब्जेक्ट 30 सेंटीमीटर दूरी पे, ठीक है, ठीक है सर। जो इमेज बनी है वो 10 सेंटीमीटर बनी है दूरी पर, ठीक है, बनने दे। अब ऑब्जेक्ट को मूव करा दिया है, ठीक है। अच्छा इमेज किधर बनी ये भी तो देखना जरूरी है ना, आगे बनी पीछे बनी है, कोई बात नहीं। अब उसने बोला था if the object is move with the speed of 9 centimetre per second, image बता दो कि इमेज की वेलोसिटी क्या होगी। बहुत ही सिंपल सवाल है, इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट को भगाने पर इमेज कितनी वेलोसिटी के साथ भागती है उसका सवाल है। तो क्या मैं ऐसा बोलूं सर, इन that case हमको पता था velocity of image with respect to mirror आता था minus m square times of velocity of object with respect to mirror. I think ये बिना उसके ही सॉल्व हो जाएगा। मैग्निफिकेशन, मैग्निफिकेशन क्या होती है, वी बाई यू. अब वैसे तो माइनस वी बाई यू होती है, लेकिन क्योंकि इसका स्क्वायर करना है तो इसका मतलब प्लस माइनस के चक्कर है, मेरे को पढ़ना ही नहीं है। मैं सीधी बात बोलूंगा कि भैया चुपचाप वैल्यू पुट कर दे। वी कितना बोला है उसने, सब वी बोला है 10। अब वो 10 आगे है पीछे है, साला हमें मतलब नहीं है, क्योंकि हमारा आंसर तो देख यहीं से निकल के आ गया। इन टू you उसने 30 दे दिया, और वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट कितना दे रखा है भाई साहब, 9। प्लस माइनस के चक्कर में बिल्कुल ना पड़ो, क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन ये बताएगा कि जिधर ऑब्जेक्ट जाएगी इमेज उसकी अपोजिट डायरेक्शन मूव करेगी, लेकिन हमें उससे लेना देना है ही नहीं। हम तो सीधा बोलेंगे भैया इसी को सॉल्व कर ले, एम स्क्वायर, इसका स्क्वायर भी तो करना है ना, इसका स्क्वायर तो ये निकल के कितना आ जाएगा 1। अगर मैं बात करूं वेलोसिटी ऑफ इमेज, सीधा क्या निकल के आ जाएगा 1, क्योंकि मुझे क्या पुट करना है भाई साहब, मैग्नीट्यूड। आंसर ए, अच्छा सॉरी आंसर इसका लिख देना, यहां पर क्या आएगा 1 आएगा। ठीक है, मैं एक बार फिर से रिवीजन करा देता हूं। देख लेंस के केस में वेलोसिटी ऑफ इमेज होती है, अगर suppose along the principal axis object move करती है तो plus m square times of velocity of object. Mirror के केस में माइनस आ जाता था, minus m square times of velocity of object. Clear है? मैं दोनों चीजें यहां पे लिख देता हूं, ध्यान से देखना। ठीक, क्या कि अगर मैं बात कर रहा हूं लेंस के केस में तो velocity of image with respect to lens जो निकल के आता है वो आता है plus m square times of velocity of object with respect to lens. और अगर मैं बात करूंगा मिरर के केस में तो velocity of image with respect to mirror का फॉर्मूला जो निकल के आता था minus m square times of velocity of object with respect to. Clear है? ये बेसिकली चीज फंडा याद है, मैं तो ऐसे याद रखूं भैया एक बार प्लस एम स्क्वायर टाइम्स, और अगर लेंस है तो प्लस एम स्क्वायर और मिरर है तो माइनस एम स्क्वायर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें। ठीक है, मैं ही खड़ा हो जाता हूं, चलो स्टार्ट करते हैं। उसने बोला भाई साहब एक लेंस है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसने दे दिया है और उसकी फोकल लेंथ भी दे दी है। अब उसको जब किसी पानी में डुबोया, ऐसा पानी जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.42 है, तो उसकी फोकल लेंथ बदल गई। अब उसने बोला भैया बता दो फोकल लेंथ कितनी होगी। बस वही सिंपल सा सवाल है, आओ इसको ट्राई करते हैं। थोड़ा सा कैलकुलेशन रहेगा इसमें। क्या कि सर सबसे पहले वन अपॉन एफ जो फोकल लेंथ थी वो 16 दे रखी थी, दैट इज इक्वल टू क्या सब mu minus one, one point five minus one, one upon R one minus one upon R. जैसे ही आप इसको पानी में डुबो दोगे इसकी फोकल लेंथ हो गई चेंज, वन अपॉन एफ वन बराबर आप लिखोगे one point five upon one point four two. आपको पता होगा जैसे आप किसी मीडियम में डुबोते हो ये जो म्यू था म्यू अपॉन म्यू एम हो जाता है minus one into one upon R one minus one. इसके बाद भैया खुद सॉल्व करना है आपको, रेशियो निकालो और जो जानना चाहता है वो निकालो। ठीक, मैं जल्दी से इसको सॉल्व करा देता हूं किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। आओ देख लेते हैं जल्दी से। अगर अपन बात करें यहां से, इसकी वैल्यू अगर मैं निकालूं, देख ये कितना है, डेढ़ में से एक गया आधा, ये हाफ है, ये इसको आठ बार मारेगा, इसका मतलब इस पूरे तामझाम की वैल्यू जो है वन अपॉन एट है। तो मैं इसको लिख सकता हूं, इसको सॉल्व करो 1.5, देख 1.5 माइनस 1.42, मैं सीधा लिख रहा हूं 1.08, सॉरी 0.08 अपॉन 1.42 इंटू इसकी जो वैल्यू निकल के आएगी one upon R one minus one upon R two की, वो यहां से हमने देखी एक बटा आठ आई है, दैट इज इक्वल टू वन। अब इतना सिंपल कैलकुलेशन कैसे हो गया भाई, हो गया तो हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं। ये किसके बराबर हो गया, एक बटे बयालीस के, वन फोर्टी टू के, जीरो जीरो दशमलव दशमलव हटा दिया, आठ से आठ काट दिया, one upon one forty two. Next, अब उसने पूछा है कि आप बता दो एफ वन बाई एफ की वैल्यू। एफ वन की जो वैल्यू आई है वो आई है वन फोर्टी टू, एफ की जो वैल्यू थी वो थी भैया सोलह, सोलह ही थी ना, सोलह। तो F one by F equal to one forty two बटे सोलह, भैया सोलह नमा एक सौ चवालीस, ठीक है, तो that is approximately equal to 8.9, और मैं बोलूंगा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, सी ऑप्शन, खत्म सवाल। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं आपकी स्क्रीन पे, ये रहा।
जल्दी से ट्राई करें। Magnifying power of a telescope with a tube की जो लेंथ है वो 60 सेंटीमीटर की लेंथ है, इस पांच। What is the focal length of the eyepiece lens? Formula में सवाल है, आपको पता होगा कि यहां पर एफओ प्लस एफई कुछ ना बोला जाता था, तो हम लोग क्या मान के चलते थे कि फाइनल इमेज एट इंफिनिटी, तो जो लेंथ ऑफ द टेलीस्कोप आता था वो एफओ प्लस एफई आता था, जिसकी वैल्यू कितनी है 60, और जो यहां पर मैग्नीफाइंग पावर आती थी मेरे भाई वो आती थी एफओ अपॉन एफई, दोनों का रेशियो वो किसके बराबर है 5 का। मतलब ऐसी दो संख्याओं का सम निकालना है जिनका रेशियो तो 5 हो और जिनका सम जो हो वो 60। ठीक है, बस कुछ नहीं, यहीं से भी सॉल्व करेगा तो भी निकल कर आ जाएगा। एफओ बराबर फाइव एफ ई, तो five F E six F E बराबर सिक्सटी, तो इसका मतलब एफ ई बराबर टेन और एफ ओ बराबर खत्म सवाल। कौन सा? अबे कोई भी मैच नहीं कर रहा है, दिल्ली ऑप्शन मैच कर रहा है। पूछा क्या आईपीस, एफ ई आपसे पूछा है, खत्म सवाल। एक बार क्विकली रिवीजन करा देते हैं हम लोग। देख सिंपल माइक्रोस्कोप से तो सवाल आते नहीं है, रेयरली कभी देखने के लिए मिला हो। कंपाउंड माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप से क्वेश्चंस आते रहते हैं। इसमें बस दोनों केसेस की मैग्नीफाइंग पावर तेरे को याद होनी चाहिए। सपोज यहाँ टेलीस्कोप के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, टेलीस्कोप में दो केस आता था, final image at infinity, final image at infinity, in that case magnifying power आती थी एफ ओ बाई एफ ई के बराबर। दूसरा केस होता था फाइनल इमेज बनती थी लीस्ट डिस्टेंस विजन पर, ठीक, उसका जो फॉर्मूला होता था बेटा वो एक बार अच्छे से आप लोग देख लेना क्या था। In a similar matter compound microscope में भी फॉर्मूला बनता था मैग्नीफाइंग पावर का, फाइनल इमेज इंफिनिटी के लिए भी और final image least distance vision पे भी। ये दोनों फॉर्मूला आपको क्लियर होने चाहिए। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, जल्दी से ट्राई करो फटाक से। Critical angle of a medium for a specific wavelength निकालो जल्दी, मैं यहां पे हूं, स्क्रीन पॉज करो। Critical angle of a medium for a specific wavelength if the medium has relative permittivity 3 and relative permeability 4 by 3 of the wavelength. अब साला कहां गेम खेल दिया उसने, रिलेटिव परमिटिविटी। ठीक, इसका मतलब समझो सवाल यहां का नहीं है, सवाल तुम्हारा कहीं ना कहीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से रिलेट कर रहा है। ट्राई करो जल्दी फटाक से। हो गया? देखो आपको याद होगा इससे पहले मैंने जो सेशन लिया था, ठीक है, उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्मूले अच्छे से रिवाइज कराए थे जो काम काम के थे, उसमें बस क्वेश्चंस भी किए थे। तो वहां हम लोगों ने एक फॉर्मूला देखा था कि यार जो वी होता है ना वो होता है C upon under root mu R into epsilon. ठीक, खत्म कहानी। मतलब सी बटे म्यू आर कितना दे रखा है भाई साहब उसने, तीन इंटू चार बटे, सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, रिलेटिव परमिटिव, ओके बात वही है, रिलेटिव परमिटिविटी, ठीक है, मैंने उल्टी वैल्यू लिख दी है अंडर रूट में, ये दे दिया है चार बटे तीन और ये दे दिया है तीन, ये निकल कर आ गया भैया सी बटे दो। मतलब आप ऐसे मीडियम में चले गए हो जहां आपकी जो स्पीड है उसकी स्पीड आधी हो गई है। स्पीड आधी हो गई होगा मतलब अब आप बोल सकते हो कि सर जो म्यू होगा ना वो म्यू दो हो जाएगा।
ठीक है, क्योंकि आप जो है ऐसे मीडियम में चले गए कि जहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट आधी हो गई है, तो जाहिर सी बात है अगर आप, अ, किसी दूसरे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मीडियम में जाते हो तो जो स्पीड ऑफ लाइट होती है वो सी बाई म्यू हो जाती थी। आप अगर इसको सी बाई म्यू के बराबर करोगे तो आप यहाँ से बता सकते हो म्यू की वैल्यू कितनी आ गई है, दो आ गई है। उसने बोला भैया बता दो क्रिटिकल एंगल, तो क्रिटिकल एंगल क्या होता है, छोटा म्यू बटे बड़ा म्यू। एयर से उसमें जा रहे हो, ये दो है तो वन बाई टू आप सीधा लिखोगे साइन थीटा सी बराबर one by mu that is equal to एक बटा टू, तो एंगल विल बी थर्टी डिग्री। खत्म सवाल, सिंपल फॉर्मूला बेस्ड सवाल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे ये रहा, जल्दी से क्वेश्चन को ट्राई करें बेटा, जल्दी। हो गया भैया? एक बार बताऊं, इस सवाल में अगर आपको लैंग डायग्राम बना के दे दिया जाता ना तो तुम हंसते कि सर ऐसा सवाल JEE Main में आया हुआ है। मैंने कहा ऐसा ही आया हुआ है। देख ये कहना चाह रहा है कि एक हमारे पास ऐसा लेंस है, इसकी रेडियस इंफिनिटी है, इसकी रेडियस थर्टी सेंटीमीटर है, तो बता दो इसकी फोकल लेंथ कितनी होगी। ठीक है, आप सीधा बोलोगे वन अपॉन एफ बराबर mu minus one, one upon R one minus one upon R two. चुपचाप वैल्यू चिपका दे। म्यू कितना है बे? One point five, one point five minus one, one upon thirty minus one upon infinity. तो ये हो गया आधा, वन अपॉन एफ बराबर एक बटे सिक्सटी, फोकल लेंथ बराबर सिक्सटी। हार्डली एक मिनट का सवाल था, खत्म सवाल। क्लियर है? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, इनफैक्ट ऐसे क्वेश्चन सेवेंटी परसेंट होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ तुम्हारे सामने ये रहा। स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें। मैं किनारे हो रहा हूं, किनारे नहीं सामने रहूंगा इधर। पॉज, स्टार्ट। उसने बोला कंपाउंड माइक्रोस्कोप है, कंसिस्ट ऑफ है ऑब्जेक्टिव लेंस ऑफ फोकल लेंथ वन सेंटीमीटर। ठीक है भाई साहब, हमको पता था कि भैया कंपाउंड माइक्रोस्कोप में दो लेंस होते हैं, एक ऑब्जेक्टिव और दूसरा आईपीस। ठीक, ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकल लेंथ उसने दे दी है वन सेंटीमीटर एफओ, और एफई भैया आईपीस लेंस उसने दे दी है पांच सेंटीमीटर। ठीक, eyepiece lens of focal length पांच centimetre with separation of ten centimetre. ठीक, क्वेश्चन को बेटा जरूर ट्राई करें स्क्रीन पॉज करके। दस सेंटीमीटर दोनों के बीच की दूरी दे दी है, चलो भैया दे दी है, आगे बढ़ते हैं। The distance between the object and the objective lens बता दो। मान के चलो ऑब्जेक्ट तुमने यहां रखा है और उसकी जो डिस्टेंस है वो यहां से कितनी है, एक्स है। ठीक है, at which the strain on the eye is minimum. अच्छा, आंखों पे स्ट्रेन मिनिमम पड़े, वो कब होता था? जब फाइनल इमेज कहां बनती थी? इंफिनिटी पर। अगर आपको याद ना हो तो याद रख लीजिएगा, जब फाइनल इमेज इंफिनिटी पर होती है तो हमारी आंखों पे क्या पड़ता है, स्ट्रेन क्या होता है, मिनिमम। तो इसका मतलब वो केस हो गया है जिसमें फाइनल इमेज इंफिनिटी पर बननी होती थी। तो फाइनल इमेज इंफिनिटी मतलब फाइनल इमेज तो आईपीस लेंस बनाता था, ये इमेज कहां बना रहा है? इंफिनिटी पर बना रहा है। और ये इमेज इंफिनिटी पर कब बनाएगा? कोई लेंस इमेज इंफिनिटी पर कब बनाता है? जब उसके लिए जो ऑब्जेक्ट होती है वो कहां पर होती है? फोकस पे होती है। इसका फोकल लेंथ कितना है? पांच। तो इसका मतलब जब इसके लिए जो ऑब्जेक्ट यहां पर पांच सेंटीमीटर दूरी पर होगी तब ये फाइनल इमेज इंफिनिटी बना देगा। ठीक, इसका मतलब ये हुआ इस ऑब्जेक्ट की जो इमेज इस ऑब्जेक्टिव लेंस ने बनाई है वो भैया कहीं यहां पर बनाई है।
बात समझ में आ रही है? ठीक, ये बेसिकली कहानी, मुझे बिंदु बिंदु नहीं दिखाना चाहिए, लेकिन ठीक है, I hope यहां से तो एक चीज समझ गया होगा क्या कि सर फॉर ऑब्जेक्टिव लेंस, ये हमें समझ में आ गया। क्या समझ में आ गया कि सर u बराबर अगर माइनस एक्स है, f बराबर अगर वन है, तो v बराबर जो है ना वो पांच है। खत्म हो गया सवाल बस। अब निकाल ले तू x, कैसे निकालेगा? लेंस फॉर्मूला लगाते one upon v, one upon v minus one upon u बराबर वन अपॉन एफ। ठीक है, उधर लेके चला जा, ये वन अपॉन एक्स बराबर एक माइनस एक बटे पांच बराबर चार बटे पांच, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? फाइव बाई फोर। पूछा क्या उसने? भैया सब सेंटीमीटर ही चल रहा है, वो तो एन बाई फोर्टी जानना चाह रहा है, तो इसको किसके बराबर कर दो? एन बाई फोर्टी के बराबर कर दो। देख चार से चार गया, एन बराबर निकल के कितना आ जाएगा? पचास। आंसर कितना है? पचासी। खत्म। क्लियर है? एक सवाल कंपाउंड माइक्रोस्कोप का भी होना चाहिए था बेटा, हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा। अच्छा प्रिज्म आ गया, करो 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 जल्दी करो भाई, प्रिज्म वाला सवाल आ गया जल्दी, मिनट से पहले हो गया। क्या तुम्हें लग रहा है इससे सिंपल सवाल, ऐसे सिंपल सवाल भी आते हैं? भैया ये प्रिज्म जो है ना, ये प्रिज्म कैसा है? ये प्रिज्म ऐसा है जिसका एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या, जिसका एंगल ऑफ, अ, प्रिज्म क्या बहुत ही छोटा है, थिन प्रिज्म है। थिन प्रिज्म के लिए आप याद करो जब हम लोग डेविएशन निकालते थे तो क्या लिखते थे? Mu minus one into A. बस हो गया सवाल। म्यू की वैल्यू कितनी है? वन पॉइंट फाइव माइनस वन, और एंगल ऑफ प्रिज्म कितना है? वन। कितना आ गया भैया? हाफ डिग्री। खत्म हो गया। ठीक, अभी सवाल खत्म नहीं हुआ भाई। क्या बोला उसने? A good estimation for the minimum angle of deviation is close to n by ten. ये कह रहा है भैया इसको n बटे टेन के बराबर करो, तो n by ten के बराबर कर ले, तो वैल्यू ऑफ n is दो से पांच बार मारा, n बराबर कितना निकल के आ जाएगा? पांच। मतलब मजाक चल रहा है क्या? ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, मैंने बोला था ना कोई चैप्टर छोड़ना नहीं है आपको, ठीक है, लास्ट तक टिके रहना है, ठीक, कोई भरोसा नहीं कि आखिरी में एक सिंपल फॉर्मूला पे सवाल आ जाए mu minus one into A. हाँ, आप तो ये नहीं कहना सर मिनिमम क्या, मैं थिन प्रिज्म है, थिन प्रिज्म के लिए क्या मतलब angle of, angle of prism इतना छोटा है उसका, ठीक है, वन डिग्री टू डिग्री थ्री degree, तो उसका डेविएशन यही आएगा अप्रोक्सीमेटली, मिनिमम भी जाएगा तो भी वो उतना ही जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चाहो तो आप क्वेश्चन को यहाँ पे ट्राई कर सकते हो, पॉज कर सकते हो, खुद से ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, स्क्रीन को पॉज करें बेटा, क्वेश्चन को ट्राई करें, ठीक है। चलो, उसने बोला एक डबल कॉन्वेक्स लेंस है, उसकी पावर पी है, same radius of curvature R. अच्छा, इसका मतलब ये है कि इस तरफ रेडियस आर है तो इसकी रेडियस भी क्या है? आर है। इसकी पावर कितनी है? पी। शायद आपको पता हो ये चीज, पी बराबर होगा one upon F basically which is equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two.
ठीक है, अगर इसको सही तरीके से सॉल्व करेंगे तो P बराबर निकल के आ जाएगा mu minus one into two by R. ठीक है भाई साहब, ठीक है। अब the radius of curvature of a surface of a plano convex lens बता दो। अच्छा, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस के बारे में बात कर रहा है, इसका मतलब एक रेडियस आर है तो दूसरी रेडियस क्या है भाई साहब, इंफिनिटी है। Made up of the same material, मतलब म्यू सेम रखना है और पावर 1.5 पी करनी है। देख सिंपल फॉर्मूला पे सवाल है, बोलेगा सर अब जो पावर करनी है वो करनी है 1.5 पी। पावर बराबर क्या होगा सब वन अपॉन एफ जो कि नया होगा, that is equal to mu same रखना है one upon R one minus one upon R two. बस जो रेडियस है अब आर डैश रखनी है क्योंकि रेडियस बदलती है। ठीक, प्लेनो कॉन्वेक्स है तो इसका मतलब एक रेडियस आर है तो दूसरी रेडियस इंफिनिटी है, जस्ट डिवाइड मार दे, सॉल्व करके तेरा आंसर निकल के आ जाएगा। चेक कर लेते हैं, एक काम करते हैं इसकी वैल्यू यही पुट कर देते हैं, 1.5 पी, पी कितना है 2 into mu minus one by R, ठीक है, equal to mu minus one into R dash. Check कर ले भैया, mu minus one, mu minus one cancel out हो गया, 1.5 गुणा दो तीन हो गया, आर डैश बराबर R by three, D option is correct. Simple formula based सवाल, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस की, अ, संख्या तेरे को बहुत ज्यादा देखने के लिए मिलेगी। अब जितने क्वेश्चन इस टाइप के आएंगे मैं उसको भैया होमवर्क दे दूंगा, ठीक है, और आप लोग उनके ऐसे क्वेश्चंस को ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट मैं फिर से बता देता हूँ, पावर का फॉर्मूले में बहुत सारे क्वेश्चंस आए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन ये रहा। हंसेगा भाई साहब ये सवाल पढ़ के तो focal length of the F related to the radius of the curvature और स्फेरिकल कॉन्वेक्स मिरर। अब यार स्फेरिकल कॉन्वेक्स मिरर के लिए आपको पता होगा कि सर ये स्फेरिकल कॉन्वेक्स है तो इसकी जो फोकल लेंथ होती थी किसके बराबर होती थी, आर बाई टू के बराबर होती थी। जहां आर क्या होता था, आर खुद एक पॉजिटिव संख्या होती थी क्योंकि इंसिडेंट ray इधर आएगी तो आर का विद साइन जब मैं रखूंगा तो यहां प्लस रखूंगा, that means answer will be plus R by two. मजाक चल रहा है क्या भाई साहब, इतना सिंपल सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, अब बस तू देखता चल, सिंपल सिंपल सवाल है। उसने बोला expected graphical representation of the variation of angle of deviation with the angle of incidence with the prism. हाँ, प्रिज्म के लिए आपको याद होगा डेविएशन आता था I plus C minus A. Minimum deviation, अ, जो आता था वो कब आता था, जब आई बराबर ई हुआ करता था। सारे केस हम लोगों ने देखे थे। डेविएशन वर्सेस आई का ग्राफ कुछ यू शेप का होता था। तो जो बेस्ट आंसर है वो आपका निकल के आ जाएगा बी, जहां पर डेविएशन तुझे मिनिमम दिखाई दे रहा है ये यहां पर आई बराबर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। डेविएशन मैक्सिमम भी आता था, मैक्सिमम कब आता था, जब कोई भी एक एंगल आइदर एंगल आई या एंगल ई 90 डिग्री हो जाता था तो हमको मैक्सिमम डेविएशन बेटा वहां पे देखने के लिए मिलता था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, बहुत दिनों के बाद, अ, प्लेन मिरर से फील्ड ऑफ व्यू से क्वेश्चन आया था, ठीक है, 2021 में। एक बार इसको प्रैक्टिस कर लो क्योंकि सेम सवाल जो है पिछले एक साल 2022 में भी आया था, थोड़ा डाटा चेंज करके। मैं चाहता हूं इस क्वेश्चन को आप ट्राई करो, मैं पीछे हट रहा हूं, ठीक है। देखो क्वेश्चन वाले ने बोला है, मैं पूरा एक्सप्लेन कर देता हूं कि यार यहां पर एक प्लेन मिरर है, इसके सामने एक बल्ब रखा है, ये रहा भाई साहब बल्ब, 60 सेंटीमीटर दूरी पर बल्ब रख दिया, ठीक है। तो जाहिर सी बात है इस बल्ब की इमेज बनेगी कहीं यहां, ठीक है सर। पूछा जाए भैया कैसे इमेज बनेगी, तो आप बोलोगे सर एक लाइट रे ऐसे आएगी और ऐसे निकल जाएगी, एक लाइट रे ऐसे जाएगी और ऐसे निकल जाएगी, ठीक, ठीक है सर। थोड़ा यार ज्यादा बना दिया मैंने इसको, थोड़ा सिंपल बना देता हूं ताकि समझाने में <laughs> आसानी हो, ठीक है सर, ठीक है। उसने और बोला है, चलो लाइट रे बाद में देख लेंगे हम लोग। उसने एक बात और बोला है कि यहां से 120 दूरी पर एक सड़क है, ये रही भाई साहब सीधी सड़क दिखे भाई तो ही मजा आएगा, ठीक है। और यहां से एक आदमी इधर जा रहा है पैदल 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 पैदल, ठीक, ठीक है सर। उसने बोला है the distance between the extreme point where आदमी can see the image of the light source कितना होगा। तो बेसिकली मुद्दे की बात ही, आदमी किसको देखना चाह रहा है, आदमी क्या सोर्स को देखना चाह रहा है या सोर्स की इमेज देखना चाह रहा है? भैया सोर्स तो जिंदगी भर दिखता रहेगा, अगर आदमी यहां पर है और इधर जा रहा है उसको तो दिख ही रहा है ना सामने सोर्स, वो तो जिंदगी भर हमेशा ही दिखता रहेगा, उसको सोर्स नहीं देखना, उसको सोर्स की इमेज देखनी है। इसका मतलब उसको देखना, सॉरी, उसको देखना है आई, ठीक। तो आई के लिए तेरे को फील्ड ऑफ व्यू तो बनानी पड़ेगी। तो पहले आप चेक करो, फील्ड ऑफ व्यू से डरना मत बेटा, पहले चेक करो कि भाई साहब इस ऑब्जेक्ट की जो ये जो सोर्स था एस, ठीक है, इसकी जो इमेज है आई, वो बनेगी कैसे, पहले एक बार आप वो देखो कैसे बनेगी। सर लाइट रे यहां जाएगी और टकरा के ऐसे निकल जाएगी, ठीक है, और पीछे से आई से आती हुई दिखाई देगी। In a similar matter light ray यहां जाएगी और टकरा के वहां चली जाएगी। तो बेसिकली जो इमेज से निकलने वाली, यहां से जो अभी यहां से जितनी लाइटें टकरा टकरा के जाएंगी वो सारी लाइट रे इन दो पॉइंट के बीच में होगी। मतलब आदमी अगर सपोज इस पॉइंट को मैं कह देता हूं थोड़ी देर के लिए सी, इसको कह देता हूं डी, तो जब तक ये आदमी सी और डी के बीच में रहेगा तब तक आई को देखता रहेगा, ठीक। तो एस इसको कह दे भैया ए, इसको कह दे भैया बी। तो तेरे को निकालना क्या है, तुझे निकालना है सी डी। बस आ जाओ सॉल्व कर लेते हैं सवाल को, ध्यान से देखो। क्या डाटा जो गिवन है ये 60 है, ये भी 60 गिवन है, ठीक है, मैंने अभी देख लिया था 120 1.2 मीटर का मतलब है कि ये वाली जो डिस्टेंस है भैया, ये डिस्टेंस भी कितनी है, 60 सेंटीमीटर है। बस हो गया सवाल। ऐसे सवालों में अब फिर हम लोग लगाएंगे क्या, सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी। शायद तू देख पा रहा हो triangle I A B is similar to triangle I C D, ठीक। इसका मतलब सर ये वाली डिस्टेंस ए बी बटे सी डी इक्वल टू ये वाली डिस्टेंस, ये कितना था 60, तो ये भी कितना हो जाएगा 60 बटे ये बड़ी वाली डिस्टेंस, ये कितना था 120 और ये कितना है 60, मतलब 180। ठीक, ए बी, ए बी शायद उन्होंने दे रखा है, चेक करो, ये वाली जो डिस्टेंस थी, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ए बी जो डिस्टेंस है भैया 50 है, तो यहां लिख दे 50 बटे सी डी बराबर एक बटा तीन, सी डी बराबर निकल के आ जाएगा 150। क्लियर है? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, पीछे एक बार आंसर चेक कर लेते हैं, 150 ही आपका क्या जा रहा है यहां पर आंसर जा रहा है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, the power of a lens biconvex lens is इतना in a particular medium, refractive index of the lens इतना, रेडियस ऑफ कर्वेचर इतना, इतना रेस्पेक्टिवली। भैया होमवर्क है आपका, सिंपल, ऐसे सवाल बहुत सारे कर लिए हम लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ एक बार ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन है, एक बार देख लेते हैं। Angle of deviation through the prism is minimum. अच्छा, एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम कब होता था? जब आई बराबर ई होता था, आर वन बराबर are to होता था, ठीक है। और अगर इक्विलेटरल, अ, या फिर, अ, आइसोसेलेस प्रिज्म होता था ना, तो जो लाइट रे अंदर जाती थी वो बेस के भी पैरेलल हो जाती थी, अगर तुझे याद हो तो, ठीक है। चलो केस पढ़ते हैं एक एक करके। पहला case, incident ray and the emergent ray are symmetric to the prism. बिल्कुल सही बात है, इधर से लाइट रे फेंकेगा तो इधर बाहर निकली, इधर से फेंकेगा तो इधर बाहर निकली, दोनों सिमेट्रिक केस थे, आई बराबर ई वहां पर हो जाया करते थे। B option, refracted ray inside the prism become parallel to the base. बेटा ये <laughs> बी ऑप्शन के बारे में तो खैर हम लोग जो है अभी, अ, नहीं बोलना चाहिए हमको, वो इसलिए क्योंकि बी ऑप्शन तो तब करेक्ट होता है, refracted ray inside the prism become parallel to the base, जब आइसोसेलेस, अ, ट्रायंगल हो। अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल नहीं है तो अपन लोग नहीं बोल सकते, अभी बेस करते हैं, ठीक। Angle of incidence is equal to the angle of emergence, I बराबर ई, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है C B. When the angle of emergency double the angle of incidence, भैया ये तो हो गया गलत, तो बेस्ट आंसर तो जाएगा भाई साहब ए और सी, और भैया ए और सी तो यहाँ पे गिवन है ही नहीं, थोड़ा सा पंगा हो गया, ए और सी तो यहाँ पे गिवन है नहीं, ठीक है। तो जो मैं बेस्ट ऑप्शन, अ, यहाँ पे मारूंगा वो मैं क्या मारूंगा, ए ऑप्शन। बी को भी मुझे मजबूरी में टिक करना पड़ेगा। रीजन is that, शायद तू ये बात समझ रहा हो, ध्यान से देखो कि अगर मैं बोलूं प्रिज्म आइसोसेलेस है, ठीक है, लाइट देख ऐसे गई, ये पैरेलल हो जाती है इसके और ऐसे निकल जाती है, एंगल आई बराबर क्या हो जाता है, एंगल आई बराबर ई, मिनिमम डेविएशन के लिए, ठीक है। लेकिन अगर मैं ऐसा बोलूं, ध्यान से देखना कि सर एक बात बताओ, ये आइसोसेलेस या इक्विलेटरल के लिए ही क्यों बोल रहे हो आप? मैंने कहा देख इसलिए बोल रहा हूं, मान के चलिए आइसोसेलेस था, पैरेलल गया, ऐसे निकल गया, ठीक है। ये जो लाइट रे थी इसके क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। लेकिन अगर मैं बोलूं यार मैंने काम किया, इस प्रिज्म को यहां से कैंची से काट के और आड़ा टेढ़ा बना दिया साले को ऐसा, ये ले, अब अब क्या करेगा तू, अब क्या करेगा? क्या इस लाइट रे को, हरी वाली लाइट रे को पता चला गया इस बात का कि नीचे से उसका बेस उड़ चुका है? नहीं, वो तो भैया वो तो कहेगी मैं तो उधर ही जाऊँगी जहाँ जाना चाह रही थी, ठीक। तो क्या अब ये हरी वाली इस, इसका बेस अगर मैंने बना दी, क्या इसके पैरेलल है? नहीं, हाँ इसके तो पैरेलल है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि जो अंदर जो लाइट रे है ना वो पैरेलल कब होगी, आइदर आइसोसेलेस हो, ठीक है, या फिर क्या इक्विलेटरल हो। क्यों? क्योंकि जब आई बराबर ई होता है ना तो आर वन बराबर are to होता है और R one plus R two की वैल्यू ए के बराबर होती है, तो इनकी वैल्यू ए बाई टू के बराबर हो जाती है। तो अगर ये एंगल ए था, बात समझ में आ रही है, तो ये वाला जो एंगल है, ध्यान से, ध्यान से देखो, ये एंगल क्या था आर वन, जब ये हमारा ए बाई टू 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 जाता है तभी ये इसके बाई ज्योमेट्री अगर तू लगाएगा तभी उसके क्या आता था, पैरेलल आता था। लेकिन इस ऑप्शन में उसने हमारे सामने कोई ऑप्शन छोड़ा ही नहीं, ठीक है। ऑल्दो बी ऑप्शन अगर पूछा जाएगा refracted inside the prism become parallel to the base, आप उसको बोलना, बोले भैया हमेशा नहीं होगा तभी होगा, आइदर प्रिज्म इक्विलेटरल होना चाहिए या फिर आइसोसेलेस होना चाहिए। मगर बी ऑप्शन गलत देने का और कोई ऑप्शन मुझे पता ही नहीं, तो भैया JEE Main का सवाल है, माफ कर देंगे उसको, भाई ठीक है तू लिखना भूल गया होगा, JEE Main तो JEE Main ही होता है, ठीक है। इसलिए हम लोग बेस्ट आंसर जो हम इस पर क्लिक करेंगे वो क्या क्लिक करेंगे, ए ऑप्शन। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन ये रहा। उसने बोला कि भाई साहब air medium one medium two mu R epsilon R mu R सबकी वैल्यू दे दी है, होमवर्क है। ऐसा क्वेश्चन थोड़ी देर पहले मैंने आपको कराया था, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में भी हम लोगों ने काफी क्वेश्चंस किए थे। Next question, object is placed at a distance of 100 centimeter front of a convex mirror of radius of curvature 200 centimeter। इसका मतलब इसकी जो फोकल लेंथ है वो 100 सेंटीमीटर दे दी है और ऑब्जेक्ट को भी 100 सेंटीमीटर दूरी पर ही रखा है, ठीक है। The object start moving towards the mirror speed of 2 centimetre per second. वो कहना चाह रहा है ऑब्जेक्ट भैया आगे की तरफ भाग रही है, अब position of the image from the mirror after 10 second. This is your homework. बहुत सिंपल सा सवाल है, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। देख ऑब्जेक्ट को रख दिया है, ऑब्जेक्ट भाग रही है 2 सेंटीमीटर पर सेकंड से, वेलोसिटी ऑफ इमेज मत निकाल लेना देखते के साथ ही, वरना निपट जाएगा, ठीक। 2 सेंटीमीटर पर सेकंड से भाग रही है तो 10 सेंटीमीटर में कितना चलेगी, 20 सेंटीमीटर। तो 10 सेंटीमीटर, सॉरी <coughs> 10 सेकंड में कितना चलेगी, 20 सेंटीमीटर। तो 10 सेकंड के बाद ये ऑब्जेक्ट कहां पहुँच जाएगी वो लोकेशन निकाल लो, आपको यू पता चल गया, फोकल लेंथ गिवन है, वी निकल के आ जाएगा, और वी निकल के आ गया तो भैया सब कुछ पूछ सकते हो। क्या पूछा है उसने उसके बाद, द, उसके बाद, उसके बाद पोजीशन ऑफ द इमेज, मतलब पोजीशन ऑफ द इमेज पूछा है, मतलब सिंपल सा सवाल है। आई होप सिंपल से क्वेश्चन है, कैलकुलेशन आप यहाँ पे कर लोगे, ये आपका होमवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, light wave in the two media M one M two speed दे दी है, क्रिटिकल एंगल। अरे भैया होमवर्क, कभी क्रिटिकल एंगल में जरा सा भी डाउट हो, ठीक है, चाहे वो म्यू के साथ खेले या लैम्डा के साथ खेले या वेलोसिटी के साथ खेले, सिंपल फॉर्मूला ठोक दे जो मैं बोल रहा हूं। पता है कौन सा फॉर्मूला? साइन थीटा बराबर छोटा म्यू बटे बड़ा म्यू, साइन थीटा बराबर छोटी लैम्डा बटे बड़ी लैम्डा, साइन थीटा <laughs> बराबर छोटी वेलोसिटी बटे बड़ी वेलोसिटी। ऐसे ही रिजल्ट आते हैं, शॉर्टकट सीधा यही याद रख। तो छोटा बड़ा बड़ा चेक कर ले भाई साहब, छोटा कौन है डेढ़, बड़ा कौन है दो, डेढ़ बटे दो कितना हो गया, डेढ़ बटा दो, कितना हुआ? ठीक है, डेढ़ बटा दो, डेढ़ का मतलब three by two, three by four हो जाएगा। तो इसका मतलब sine inverse three by four, कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा, आ जाओ। तो इसका मतलब साइन थीटा बराबर three by two by two बराबर थ्री बाई फोर। कैसे ना करेगा, मैं छम भी देखेंगे, ये तीन है, ये चार है, चार चौक सोलह, सोलह में से हो गया रूट सेवन। चेक कर ले भाई, tan inverse three by root seven, खत्म। ठीक है, वरना आप प्रॉपर तरीके से निकालो, प्रॉपर तरीके से आपको पता ही है क्रिटिकल एंगल आप क्या लिखोगे, साइन थीटा सी बराबर mu two by mu one, mu की वैल्यू पुट कर दो किसके टर्म में, वेलोसिटी के टर्म में, म्यू बराबर आप लिखोगे सी बाई वी, ठीक है, और वहां से सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हो। Next, normal adjustment for a refractive telescope, homework अभी सवाल कराया था थोड़ी देर पहले, ठीक है, मनी मन में करो तो देखो कैसे करोगे। क्या बोला, distance between eyepiece and objective lens 30 centimetre है, और भैया फोकल लेंथ बता दो जब मैग्निफिकेशन, एंगुलर मैग्निफिकेशन दो है, मतलब दो संख्याएं ऐसी जिनका सम 20, जिनका जो सम है वो 30 है और जिनका रेशियो जो है वो 2 है, 10 और 20, देखते समझ में आ गया, ठीक है, लेकिन कह रही आपका होमवर्क है। ये मैंने क्या बोल दिया अचानक से, देख F O plus F E बराबर L, F O by F E बराबर 2, ये ऐसे करना है, ठीक है। Next question, speed of the light, फिर से T I R homework. Next, your friend, ठीक है, हैविंग द आईसाइट प्रॉब्लम, अच्छा आईसाइट प्रॉब्लम है, ठीक है भैया होने दे, शी इतनी अच्छी किस्मत कहां से हो गई भाई, चल ठीक है, हम तो ही पढ़ेंगे, हमको तो ही सुनाई देता है, दिखाई देता है। He is not able to see the clearly at a distance uniform window mesh with this and ओहो यार ये ना टीवी बहुत बहुत ही बड़ा है, मैं इधर से पढ़ लेता हूँ। Your friend is having the eyesight problem, she is not able to see the clearly a distance uniform window mesh. अच्छा मतलब दूर की चीजें नहीं दे पा रही है, इसका मतलब जाहिर सी बात है मायोपिया तो उसको है, ठीक है, ठीक है। And it appears to her as non uniform and distorted. ओहो हो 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 हो, the doctor diagnose the problem. भैया मायोपिया तो है ही, और शायद आपने तीसरी चीज पढ़ी होगी, उसको एस्टिग्मेटिज्म भी है। क्लियर है? थ्योरेटिकल सवाल है, मैं इसमें ज्यादा मदद नहीं कर पाऊंगा, एज इट इज को याद कर लो। दिखाने क्वेश्चन रखने का मतलब यही था कि भाई साहब ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला, red light differ from the blue light. भैया ये भी तेरा होमवर्क है, लाल लाइट और ब्लू लाइट दोनों के बीच में क्या अंतर है, फ्रीक्वेंसी, ठीक, आ, जो वेवलेंथ होती है वेवलेंथ भी अलग होती है, और फ्रीक्वेंसी जो होती है फ्रीक्वेंसी भी क्या होती है भाई साहब, अलग होती है। नेक्स्ट, हाँ लेकिन जो कलर होता है, कलर दिखने का जो रीजन होता है, कलर का जो डिसाइडिंग फैक्टर होता है, ठीक है, वो कौन होता है, फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ? हाँ फ्रीक्वेंसी, ठीक है, वेवलेंथ नहीं होता है, याद रखना मेरी बात, ठीक। खैर JEE Advanced में तो नहीं पूछता है, JEE Mains में सारी चीज पूछते रहते हैं। Next question, the same size image is form by the convex lens. अच्छा सेम साइज इमेज, इसका मतलब मैग्निफिकेशन का मैग्नीट्यूड 1 है, ठीक है। When the object is placed at a 20 centimeter और 10 centimeter from the lens. ये बड़ा अच्छा सवाल है भाई, छोटा सवाल खोटा सवाल। स्क्रीन पॉज करो बेटा, ट्राई करो जल्दी से।
सोचा है? देखो कॉन्वेक्स लेंस वाले केस में आपको याद होगा दो केसेस हुआ करते थे। जब एक बार ऑब्जेक्ट को आप ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखते थे तब भी बड़ी इमेज बनती थी, ठीक है ना, इरेक्ट इमेज बनती थी, बड़ी इमेज बनती थी, सेम साइड इमेज बनती थी, वर्चुअल बनती थी, ठीक है। और वही जो है अगर जो है उतनी ही सेम साइज की इमेज, ठीक है, आ, और केसेस में ही बन जाती थी, मैग्निफिकेशन का मैग्नीट्यूड सेम मिल जाता था अगर आपने जो है रियल इमेज बनाई हो तो, ठीक। That means इन दोनों सवालों को कहने का मतलब यह है कि एक बार जो है मैग्निफिकेशन अगर आप एक बार पॉजिटिव मिल रही है तो दूसरी बार नेगेटिव मिल रही है, सीधी बात यह है। मतलब एक बार अगर सपोज ऑब्जेक्ट तेरी रियल है, एक बार नहीं दोनों बार ऑब्जेक्ट रियल है, सॉरी दोनों केस में, मींस दोनों केस में मैग्निफिकेशन सेम मिलने का यह मतलब हो गया कि मैग्निफिकेशन का मैग्नीट्यूड सेम है, लेकिन इमेज एक बार अगर रियल बनी होगी तो एक बार जो इमेज बनी होगी वो कैसी बनी होगी भाई साहब, वर्चुअल बनी होगी, ठीक। चल शुरू करता हूं मैं। तो सर जो मैग्निफिकेशन होता है ना सर, लेंस फॉर्मूला है, लेंस फॉर्मूले में तो v बराबर क्या होता है, U F upon U plus F होता है, और मैग्निफिकेशन v by you होता है। दैट मींस मैग्निफिकेशन की वैल्यू हो जाएगी f upon U plus F, ठीक है सर। तो कहीं ना कहीं आप ये कहना चाह रहे हो कि दोनों केसेस में जो मैग्निफिकेशन दिखी है वो मैग्नीट्यूड तो सेम है लेकिन साइन अलग अलग हो जाएगा। एक बार अगर रियल बनेगी तो दूसरी बार वर्चुअल बनेगी, एक बार इन्वर्टेड बनेगी तो दूसरी बार इरेक्ट बनेगी। तो इन शॉर्ट फॉर्म में ये कहना चाह रहा हूं कि एक बार अगर मैग्निफिकेशन m1 है, दूसरी बार m2 है, दोनों का मैग्नीट्यूड तो बराबर होगा लेकिन एक पॉजिटिव तो दूसरी क्या होगी भाई साहब, निगेटिव होगी। खत्म, वैल्यू पुट कर दे, सॉल्व करके आंसर निकाल लेते हैं। बता m1 क्या लिखेगा, एफ, एफ ही तो निकालना है, एफ बटे यू कितना है, मान के चलो 20 था तो माइनस बीस हो जाएगा, plus F that is equal to minus F बटे दूसरी बार यू कितना रखा, माइनस टेन प्लस एफ। बस कुछ बचा ही नहीं इसके बाद, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये इससे कैंसिल आउट हो गया। बड़े आराम से जाना भाई, देख minus ten plus F equal to minus twenty plus F, ठीक है। माइनस अंदर भेज, minus minus plus twenty minus F बराबर माइनस टेन प्लस एफ, इसको उधर ले जा, उसको उधर ले जा, ठीक है, एफ बराबर निकल के आ जाएगा पंद्रह। खत्म सवाल, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस भी बेटा आते हैं, एक बार इस टाइप के क्वेश्चन जरूर देख लीजिएगा। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, thickness at the centre of the plano convex lenses तीन mm and the diameter is इतना। अच्छा, स्पीड ऑफ लाइट इतनी है, focal length of the lens. बेटा ये सवाल ना जब पहले JEE Main ऑनलाइन नहीं हुआ करता था, ऑफलाइन हुआ करता था, तब ये सवाल दो तीन बार आया था। इसको पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें जल्दी से। अच्छा सवाल है, जिन बच्चों ने ये सवाल कर रखा है वो कर लेंगे, जिन्होंने नहीं किया है उन्हें दिक्कत आ सकती है बेटा। चलो देखो सवाल देखो, या थोड़ा सा करेक्शन है, ये टू इंटू टेन टू की पावर एट है, ठीक है, ध्यान से देख। बेसिकली सवाल ये कहना चाह रहा है कि हमारे सामने एक ऐसा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। ये बना कैसा होगा? ये कुछ इस तरीके से बना होगा कि जब तुमने इससे, ठीक है, स्फेरिकल शेप से, जैसे आलू होता है ना, सेब होता है, उसको किनारे से काट दिया ऐसे, इस टाइप से कट किया होगा, तो ये बेसिकली हमारे सामने लेंस है, ठीक। अगर मैं ऐसा बोलूं कि ये इसका सेंटर है, थोड़ा सा डायग्राम थोड़ा अजीब बनेगा मुझसे, ये डिस्टेंस मैंने बोल दी है आर, तो बेसिकली जो आर है ना वो रेडियस ऑफ दिस कर्वेचर है, ठीक। उसने ऐसा बोला है कि अगर मैं, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, अगर इतनी डिस्टेंस को मैं टी बोलूं तो टी की वैल्यू उसने बोल दी है टी बराबर है थ्री एम एम, इतनी सी थिकनेस, ठीक। और ये जो डिस्टेंस है ना ये हो जाएगी फिर आर माइनस टी, ठीक है सर। और इसका जो डायमीटर है, ये वाला, ये वाला जो डायमीटर है वो उसने दे रखा है सिक्स सेंटीमीटर। इसका मतलब इसको अगर मैं स्मॉल आर बोल दूं इस डिस्टेंस को, तो स्मॉल आर बराबर है थ्री सेंटीमीटर। थोड़ा सा सवाल बेटा अलग है, एक बार देखना बहुत जरूरी है सवाल को, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन दो तीन बार आ गए हैं, ठीक है। तो बेसिकली जैसा होता है ना, सेब हो ना, सेब, सेब को किनारे से कट करके मार देगा तो तुझे दिखेगा तो वहां पे सर्कुलर शेप ही ना एक तरीके से, साइड से तूने, साइड से मतलब समझ रहा, सेंटर से नहीं, नीचे से काट दिया ऐसा, ठीक। तो अब अगर मैं बोलूं यहां पर, ठीक है सर, स्मॉल आर गिवन है, टी गिवन है, हमको चाहिए क्या? हमको चाहिए कैपिटल आर, क्योंकि इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो आर होगा। अल्टीमेटली उसने कहीं ना कहीं आपसे क्या जानने की कोशिश की है, फोकल लेंथ, और फोकल लेंथ आपको पता है लेंस फॉर्मूले से आप लिखोगे mu minus one, one upon R one minus one upon R two. बात समझ में आ रही है, ठीक है। प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, इसका मतलब <coughs> एक रेडियस होगी वो कितनी हो जाएगी, इंफिनिटी हो जाएगी। खत्म कहानी। म्यू तुझे गिवन है यहां से, ठीक है, बस सारा खेल तेरा आर का है, आर के लिए फाइट मारते हैं। मैं अगर यहां पर इस ट्रायंगल के लिए पाइथागोरस थ्योरम लगाऊं तो आप बोलोगे आर स्क्वायर बराबर small R square plus R minus T का होल स्क्वायर। ओपन करो जरा, आर स्क्वायर बराबर R square plus capital R square plus T square minus two R T. R square, R square तेरा क्या हो गया यहां पे, कैंसिल आउट हो गया। ध्यान से समझ सर, इसमें जो आर है ना वो सेंटीमीटर के ऑर्डर का है, और ये जो टी स्क्वायर है ना ये मिलीमीटर के ऑर्डर का है, तो इस टी स्क्वायर को हम कर देंगे नेग्लेक्ट, ठीक। जैसे ही तू इसको नेग्लेक्ट करेगा तो लिखेगा कि sir R square approximately equal to हो जाएगा टू आर टी के, ठीक। इसको इधर लेके आ जाओ, ठीक है। तो आर स्क्वायर बराबर टू आर टी, अब तेरा सारा काम हो गया। आओ आराम से वैल्यू पुट करते हैं। आर की वैल्यू कितनी है, तीन सेंटीमीटर, हम सेंटीमीटर में आंसर निकालेंगे तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ इक्वल टू Two into capital R into T, T कितना है three M M, three into ten to की पावर माइनस वन, हम सेंटीमीटर में निकाल रहे हैं, ठीक है ना। तो अगर अपन इसको सॉल्व करें तो भैया चेक करिए आर बराबर कितना हो जाएगा, ये दस नब्बे, नब्बे बटे छह, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सेंटीमीटर, खत्म कहानी। पंद्रह सेंटीमीटर आगे निकल गए। अब उसने बोला है फोकल लेंथ बता दे, बस वैल्यूज पुट करनी है। वन अपॉन एफ बराबर म्यू, म्यू कितना होगा भैया थ्री इंटू टेन टू की पावर एट बटे speed of light two into ten to की पावर एट माइनस वन बटे एक बटे पंद्रह माइनस एक बटे इन्फिनिटी, ठीक है। और अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो वन अपॉन एफ बराबर काटा पीटी कर ले, ये कितना है डेढ़, डेढ़ में से एक गया आधा, हाफ इंटू एक बटा पंद्रह, फोकल लेंथ भैया हमारी तो निकल के आ गई तीस सेंटीमीटर। तीस है क्या कोई आंसर? दिल्ली आंसर है भैया, दिल्ली ही करेक्ट है। क्लियर है बेटा? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है। ये क्वेश्चन आप यहाँ पे जरूर नोट करें, ऐसा सवाल आता है और ये सवाल तभी बनता है जब बच्चे ने एक बार देख रखा हो, ठीक है। अगर उसने नहीं देखा होता है तो सवाल बनने में दिक्कत आती है, उससे उसको फील ही नहीं आती कि भाई साहब गिवन क्या है। प्लीज इस क्वेश्चन को जरूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, अब तो सिंपल सवाल है, करो फटाक से, स्क्रीन पॉज करो, ट्राई करो जल्दी से। Maximum value of theta should be equal to, देखो कहीं ना कहीं टीआईआर का गेम चल रहा है शायद। स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें। चलो आओ देखते हैं। सर देखो वो कहना चाह रहा है यहाँ टीआईआर होना चाहिए हर केस में, तो टीआईआर के सवाल को तोड़ने का तरीका देख। सर यहाँ टीआईआर कराना चाह रहे हो ना, मैंने कहा हाँ। तो सर ये जो थीटा डबल डैश है ना, ये हर हाल में थीटा सी से बड़ा होना चाहिए, तभी टीआईआर होगा, ठीक है सर, ओके। अब हो जा, बस हो गया काम खत्म। सर मैक्सिमम वैल्यू के बारे में बात कर रहा है तो इसका मतलब अब तो अगर तुम इनइक्वालिटी भूल भी जाओ तो भी चल जाएगा, ठीक है। लिमिटिंग केस में बात करो तब भी चल जाएगा। तो सर ठीक है सर, अब क्या करें, मैंने कहा दोनों तरफ एक काम कर, यहाँ पे ये थीटा डैश है, थीटा डैश की वैल्यू कितनी होगी 90 माइनस थीटा, क्योंकि ये और ये आपस में क्या हो गया भाई साहब 90 degree, this should be greater than theta C, ठीक है, ठीक है सर। दोनों तरफ साइन ले लो, sine 90 minus theta dash should be greater than sine theta C. अब क्या हुआ, ये क्या बन गया cos theta dash should be greater than sine theta C. Sine theta C क्या होगा, छोटा बटे बड़ा, तीन बटे चार, ठीक है। जो मैंने तरीका बताया था उस तरीके से तो यहां पे लिख देगा। अब किसी तरह मुझे थीटा लेके आना है तो यहां स्नेल्स लॉ लगा दे, क्या लिखेगा वन इंटू साइन थीटा बराबर four by three into sine theta dash. Clear है? मुझे तो कॉस थीटा चाहिए तो कोई बात नहीं, यहां पर साइन थीटा की वैल्यू निकालो पहले आराम से। साइन थीटा डैश बराबर three by four into sine theta. अच्छा, इसका मतलब आप यहां पे जो है थोड़ा सा गेम खेलेगा, कौन सा गेम समझ रहा है, इनइक्वालिटी वाला, दोनों तरफ स्क्वायर कर दे, ठीक है। कॉस थीटा डैश का square, cos square theta dash is greater than तीन का स्क्वायर नौ बटे सोलह। चल भैया गणित गणित खेलते हैं। कॉस स्क्वायर थीटा डैश के क्या लिख सकते हैं, one minus sine square theta, मतलब नौ बटे सोलह, क्या लिखेगा भाभी वहां से, sine theta, sine square theta, ठीक है, इज ग्रेटर देन नौ बटे सोलह। ये उधर ये इधर, ये इधर लेके आएगा, एक में से नौ बटे सोलह गया, सात बटे सोलह, ठीक है, नौ बटे सोलह साइन स्क्वायर थीटा, सोलह सोलह कैंसिल आउट हो गया भैया, सात बटे नौ मतलब root seven by three, limiting case में देखते ही आंसर आ रहा है भैया, A option will be the correct answer. तो बेसिकली टी आई आर के सवाल ऑल तो मैंने पता है जबरदस्ती कॉम्प्लिकेटेड कर दिया, ठीक है। JEE Advanced में तो अपन ऐसे ही चलेंगे क्योंकि वहां मैक्सिमम मिनिमम गेम खेलता है, ठीक है। यहाँ पे तो तू JEE Mains में तो तू इक्वालिटी के साथ ही चल जा तो भी चल जाएगा, तू बराबर ही कर देगा ना तो भी वहीं पे ऐसे ही चलता चला जाएगा, ठीक है। ऑल तो तू यहाँ पे समझ जाएगा sine square theta will be less than something आएगा, तो इसका मतलब साइन थीटा की वैल्यू उससे तो कम होनी चाहिए, उससे कम होने का मतलब जो भी वैल्यू जाएगी वो मैक्सिमम ही जाएगी, इससे कम तो मैक्सिमम मतलब समझ जा, साइन थीटा की वैल्यू उससे कम है तो that will be the maximum value of theta, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब object is placed at the focus of the concave lens having the focal length है यार ये सब चीजें भैया तुम्हारी होमवर्क है, छोटे छोटे सवाल है बेटा, अब इन सवालों को आप ट्राई कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे ये रहा, एक सवाल और थोड़ा सा अच्छा ले लेते हैं, स्क्रीन को पॉज करें बेटा, क्वेश्चन को ट्राई करें, तब तक मैं पानी पीता हूँ फटाक से। कुछ नया सवाल है मुझे लग रहा है, हाँ थोड़ी ज्योमेट्री लगेगी इसमें, किया ट्राई। चलो उसने बोला है कि सर देखो दो प्लेन मिरर हैं 90 डिग्री पर, ठीक है, ऑब्जेक्ट को तुमने रख दिया भैया कहीं यहां पर, ये वाली डिस्टेंस है ए, ठीक, तो जाहिर सी बात है इस ऑब्जेक्ट ए की इमेज तो बनेगी भैया यहां पर आई वन, कितनी दूरी पे बनेगी, ए दूरी पे बनेगी, ठीक, ठीक है सर। दूसरी यहां से टू ए डिस्टेंस, दूसरे मिरर से अगर ये ऑब्जेक्ट टू ए डिस्टेंस दूरी पर है तो ये मिरर भी इतनी ही दूरी पर यहां पर एक इमेज और बनाएगा आई टू, और ये दूरी कितनी हो जाएगी भैया, टू ए हो जाएगी, ठीक है। अब ये इमेज इस मिरर के ऊपर है तो इसकी एक इमेज और बनेगी, कहां बनेगी भाई, कहीं यहां बनेगी, ये डिस्टेंस कितनी है टू ए, तो टू ए दूरी पर कहीं यहां पर बन जाएगी इस जगह पर, आई थ्री, ठीक है। और इस ये जो ये, ये वाला जो मिरर था, ये वाला, इस, इस मिरर के सामने एक आई टू भी रखा हुआ है जो कि ए डिस्टेंस दूरी पर है, इसका मतलब एक इमेज और बन जाएगी यहीं पर कहीं आई फोर, ठीक है। अब डिस्टेंस एक बार देख लेते हैं, ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी भैया, टू ए, और ये भी डिस्टेंस हो जाएगी टू ए, ठीक है, और ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी ए, और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी ए। पूछा क्या उसने, उसने पूछा था shortest distance between the images. अच्छा, इमेजेस के बीच, इमेजेस के बीच की दूस-, जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी? तो देख इसके और इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो तो है फोर ए, फोर ए तो कहीं भी गिवन ना है भैया। इसके और इसके बीच में जो दूरी है वो है टू ए, साला टू ए भी कहीं गिवन नहीं है। इसका मतलब मेरे को यहाँ पे टिक करना है चारों में से जो मिनिमम आंसर है। समझ मारी बात? मेरे को मिनिमम यहाँ पे तो आंसर तो ऐसे आंसर तो कुछ और ही जाएगा, लेकिन हमें चार में से बेस्ट ऑप्शन चूज करना है। इसके बीच का गैप इस फोर है, इसके बीच का गैप टू है, तो एक काम करते हैं इसके और इसके बीच का गैप निकालते हैं, ठीक। अगर मैं इसके उसके बीच का गैप निकालूंगा तो तू क्या बोलेगा, सर ये हो गया चार ए और ये हो गया टू ए, तो गैप विल बी, देख ये लाइन और ये लाइन परपेंडिकुलरली होगी, तो अंडर रूट चार ए का स्क्वायर प्लस टू ए का स्क्वायर, चार चौक सोलह और सोलह चार बीस, ए रूट ट्वेंटी, रूट ट्वेंटी मतलब साढ़े चार के आसपास। कोई मैच कर रहा है क्या? ये दो अंदर जाए, नहीं ये भी नहीं जाएगा, हाँ four point six B option correct है अप्रोक्सीमेट, क्या बी है ना यहाँ पर, हाँ ठीक है। तो बेटा ऐसे क्वेश्चंस भी देखने पड़ते हैं, ठीक, कि हमें चार ऑप्शन में से बेस्ट आंसर टिक करना पड़ता है। अलग-अलग प्रोफाइल के डिफरेंट डिफरेंट शक्ल सूरत के जो क्वेश्चंस पॉसिबल हो सकते थे वो भी मैंने यहाँ पे ले लिए हैं, ठीक है। अप्रोक्सीमेट मुझे लग रहा है हम लोगों ने शायद जहां तक लग रहा है, अ, 44 स्लाइड का मतलब 30 सवाल तक तो शायद 25-30 सवाल हम लोगों ने यहाँ पे देख लिए, 30 सवाल के आसपास। अभी 10-12 सवाल और हैं बेटा जो मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, इसके बाद सारे के सारे आप वो सारे क्वेश्चन होमवर्क ट्राई कीजिएगा, ठीक है, और सिंसियर तरीके से कीजिएगा। टाइम लिमिट विल बी 2 से 3 मिनट, इतना कर लेना आपका जो भी, अ, अ, यहाँ पर, अ, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स की रिक्वायरमेंट है JEE Main के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे हिसाब से वो फुलफिल हो जाएगी। इन्हीं क्वेश्चन को 2 बार 3 बार लगा लीजिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा सारे क्वेश्चंस की, इतना कर लिया मोर देन सफिशिएंट है। क्लियर है? तो बेसिकली देखते हैं, मिलते हैं अगले सेशन में नेक्स्ट चैप्टर में जो भी अपन लेके आते हैं। आप लोग टिके रहिए, जिस तरीके से जो भी आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रख रहे हो JEE Main के हिसाब से, बिल्कुल वो बिल्कुल JEE Main ओरिएंटेड हो गया बेटा, कंटिन्यू रखिएगा। JEE Main का मतलब है हाई फाई लेवल के सवालों में कम जाना है, जो अच्छे हाई फाई लेवल के सवाल होंगे वो मैं उठा लूंगा यहीं पर, ठीक है, जिनसे सच में कुछ सीखने के लिए मिलेगा तो वो अपन उठा लेंगे यहीं पर कि देख इससे ये सीखने को मिल रहा है, देख इससे ये सीखने को मिल रहा है। तुम लोग अपने हिसाब से जो JEE Main ओरिएंटेड में पिछले दो तीन सवालों, दो तीन सालों में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं, आप उन्हीं की अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिएगा। फॉर्मूले रफ कॉपी पे टिप्स पे लिख लिख के लिख लिख के आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। क्लियर है? टेक केयर भैया। इसके बाद जो भी है मैं सब होमवर्क दे देता हूं, आप वो जरूर ट्राई कीजिएगा बेटा।